वाउचिंग वेरिफिकेशन में काफ़ी कुछ देख चुके थे प्रैक्टिस मैनुअल से। लगभग हमारा आधे से ज़्यादा चैप्टर हो चुका है। हम लोग इसका पढ़ने का तरीका भी हम लोग देख चुके हैं। अब आगे बढ़ते हैं। डिस्काउंटेड बिल्स रिसीवेबल डिसऑनर्ड, तो ये भी एक प्रकार का ट्रांजैक्शन है कि कंपनी बैंक के पास गई थी, उनके पास उन्होंने बिल को डिस्काउंट करवाया और पैसे उठा लिए बैंक से। मतलब कस्टमर से बिल आया, कस्टमर से बिल्स रिसीवेबल आया था, वो बिल्स रिसीवेबल कंपनी ने बैंक से डिस्काउंट करवा लिया और पैसे ले लिए। ड्यू डेट को कस्टमर की जिम्मेदारी थी कि वो पैसा सीधा बैंक को दे दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कस्टमर ने डिफ़ॉल्ट किया, बैंक को पैसे नहीं दिए, तो बैंक क्या करेगा, सीधा वो पैसे कंपनी से ले लेगा, कंपनी से रिकवर कर लेगा। भैया तुमने बिल ऑफ एक्सचेंज दिया था, वो डिसऑनर हो गया, तो इसकी जिम्मेदारी तो तुमको उठानी पड़ेगी और हम तुमसे पैसा वसूल कर लेंगे। तो एज अ Auditor हम इसको कैसे चेक करेंगे? देखिए यहाँ पे हम लोगों ने सीक्वेंसिंग की है, बड़ा आसान है।
ये पोर्शन को अलग करते हैं। पहले तो ऐसे जितने भी इंस्टेंसेस हुए हैं उसकी लिस्ट ले लीजिए, शेड्यूल डिटेल ले लीजिए। शेड्यूल मतलब एक प्रकार से लिस्ट होता है, डिटेल होता है, कभी इसका मतलब टेबल भी होता है। अगर it also means table, correct. तो आप एक डिटेल लिस्ट ले लीजिए कि कितने बार ऐसा हुआ है कि कंपनी ने बिल डिस्काउंट करवाया बैंक के साथ और वो डिसऑनर हो चुका, ठीक है। अब आप इनको चेक करिए, चेक देम। थोड़े से ही है तो पूरे चेक कर सकते हैं, बहुत सारे अगर है तो आप उसको रैंडमली, रैंडमली आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और उसको चेक कर सकते हैं। सबसे पहले क्या चेक करेंगे, अगर डिसऑनर हुआ है बिल तो बैंक क्या करेगा, बैंक सबसे पहले अपने पैसे रिकवर कर लेगा हमसे, कंपनी से रिकवर कर लेगा। तो सबसे पहले क्लाइंट से पैसे रिकवर करेगा, तो वो एंट्री देख लो बैंक स्टेटमेंट में, वो एंट्री बराबर अमाउंट की पास हुई ना। बिल अगर पचास हज़ार रुपये का था तो पचास हज़ार रुपये की एंट्री दिखनी चाहिए। पचास हज़ार रुपये क्लाइंट के बैंक अकाउंट से निकाल लिए, क्लाइंट के अकाउंट से बैंक ने निकाल लिया, ऐसा नज़र आना चाहिए। तो नज़र आ रहा है बराबर, ये तारीख, ये पर्टिकुलर डेट पे बिल ड्यू था, वो डिसऑनर हुआ, बैंक ने पैसे वसूल कर लिए, बराबर उतने ही रुपए डेबिट करके निकाल लिए, डन। फिर बैंक का इंटीमेशन भी आता है, एडवाइस वर्ड यूज़ करेंगे। जब भी ये लोग एडवाइस वर्ड यूज़ करें, एडवाइस मतलब कोई, आ, एडवाइस मतलब A D V I S E advice नहीं होता कि भाई वो हमको कोई सलाह मशवरा कर रहे हैं, कुछ हमको बता रहे हैं। Not that, it simply means, इसका एकदम सिंपल मतलब, इसका एकदम, एकदम, इसका एकदम सिंपल मतलब होता है, it simply means intimation. Bank की तरफ से इंटीमेशन आ रहा है, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं। तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पर देखिए, हमने पहले लिस्ट ले ली। सबसे पहले बैंक पैसे वसूल करेगा, बैंक स्टेटमेंट में एंट्री देख ली। फिर बैंक इसके पूरे डिटेल, क्या बिल था, कौन सा बिल था, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, उसका इंटीमेशन हमको भेजेगा। इंटीमेशन से चीज़ें मैच होनी चाहिए, मैच हो गई। फिर जब भी बिल डिसऑनर होता है, अगर बिल डिसऑनर हो रहा है और आपको कस्टमर के अगेंस्ट एक्शन लेना है, तो लॉजिकली बिल बहुत लीगल प्रॉपर प्रोसीजर के थ्रू नोटेड और प्रोटेस्टेड होना चाहिए। आप, अ, नोटरी के पास जाकर, नोटरी के पास जाकर, नोटरी के पास जाकर, करेक्ट, आप उसका प्रॉपर नोटिंग और प्रोटेस्टिंग होना चाहिए। आपने बचपन में पढ़ा ही है, नोटिंग और प्रोटेस्टिंग होना चाहिए ताकि लीगली पैसे रिकवर करने जाएँगे तो उसमें आसानी हो। Basically it is a proof that, एक प्रूफ होता है कि bill of exchange proper present किया गया था, पैसे मांगे गए थे और सामने वाले ने हमको पैसे नहीं दिए। तो नोटिंग प्रोटेस्टिंग करवा लीजिए। बैंक कमीशन भी चार्ज कर सकता है, बैंक कुछ कमीशन भी चार्ज कर सकता है, करेक्ट। तो ये कमीशन मैं क्यों बेयर, क्लाइंट बोलेगा मैं क्यों बेयर करूँ, ये कस्टमर की गलती है, उसके वजह से मुझे तकलीफ हो रही है, उसको ही चार्ज करना पड़ेगा। फाइनली यहाँ पर उन्होंने बोला नहीं, अकाउंटिंग एंट्री भी चेक कर लीजिए। क्लाइंट क्या अकाउंटिंग एंट्री पास करेगा, पैसे जा रहे हैं, पैसे जा रहे हैं टू बैंक अकाउंट क्रेडिट, सौ रुपये बिल ऑफ एक्सचेंज के गए, दस रुपये कमीशन के गए, एक सौ दस रुपये डेटर से वसूल करना है, कस्टमर से वसूल करना है, उसको क्रेडिट डेबिट। तो सिंपल आपको सीक्वेंस याद रखना है कि भाई पहले शेड्यूल लीजिए, थोड़े होंगे तो सारे चेक कर लीजिए, फिर कम चेक करिए। सबसे पहले बैंक पैसा वसूल करेगा, उसका बैंक स्टेटमेंट से चेक करिए, फिर वो इंटीमेशन भेजेगा, इंटीमेशन से चेक कर लीजिए, करेक्ट। फिर उसका प्रॉपर नोटिंग और प्रोटेस्टिंग ये हो गया। अब बिल प्रॉपर नोटेड होना चाहिए, प्रोटेस्टेड होना चाहिए ताकि आगे रिकवरी में दिक्कत ना जाए, वो भी हो गया। फिर कमीशन अगर कुछ चार्ज किया वो भी कस्टमर से वसूल करना है। आखिरी में अकाउंटिंग एंट्री सही लगानी है। कस्टमर से पैसे लेने हैं डेबिट, बैंक अकाउंट से पैसे जा रहे credit. Now next is advance due to subsidiary companies. Due to मतलब सब्सिडरी कंपनीज को, सब्सिडरी कंपनीज को लोन पेएबल है, ड्यू फ्रॉम नहीं है, ड्यू टू। तो ऐसे इसमें हमने क्या करना चाहिए, वापस जब भी एसेट्स और लाइबिलिटी आती है, हमने शॉर्टकट बनाया हुआ है, असर्शंस पे ध्यान दो, एग्जिस्टेंस। आप देखिए कि जो डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, जो डॉक्यूमेंट्स बनते हैं वो डॉक्यूमेंट्स नजर आ रहे हैं क्या?
जब लोन लिया होगा सब्सिडरी से, सब्सिडरी से लोन लिया होगा तो यहाँ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, यहाँ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अलाउ किया होगा, वहाँ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अलाउ किया होगा, दोनों के लोगों ने अलाउ किया होगा, वो दिख रहा होगा आपको, करेक्ट। दोनों ने अलाउ किया ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन, फिर दोनों के बीच में अग्रीमेंट बना होगा, अग्रीमेंट बना होगा, पैसे मिले तो आपको बैंक अकाउंट में एंट्रीज दिखी होगी। तो लोन लेते वक्त जो डॉक्यूमेंट्स बनते अगर वो नज़र आ रहे हैं, अगर वो नज़र आ रहे हैं, it proves existence, existence. Now कभी-कभी amount due to subsidiary is not just because of loan, it can be because of credit purchase also. अगर क्रेडिट परचेस की वजह से है, करेक्ट, आपने परचेस किया सब्सिडरी से तो आपको परचेस ऑर्डर दिखेगा, परचेस इनवॉइस दिखेगा, गुड रिसीट नोट दिखेगा, स्टॉक रजिस्टर में एंट्री दिखेगी, फिर उसकी एंट्री पास हो रही वो आपको नज़र आएगा, तो वो डॉक्यूमेंट्स नज़र आने चाहिए। अगर सही में ये असली है तो डॉक्यूमेंट्स नज़र आने चाहिए, जो डॉक्यूमेंट्स बने थे पर्टिकुलर ये काम करते वक्त। आपने लिस्ट लेनी है, लिस्ट लेनी है और आपने देखना है, लिस्ट लेनी है, आपने देखना है कि सारे लोन्स जो ड्यू ड्यू टू सब्सिडरी है वो बराबर कवर हुए हैं ना। अच्छा, इसको आपने और कैसे चेक कर सकते हैं आप? सब्सिडरी के बुक्स में दिख रहा होगा लोन गिवन, लोन गिवन, आप देखिए, आप देखिए कि, अ, जितने भी लोन गिवन दिख रहे हैं सब्सिडरीज के बुक्स में, बराबर लोन पेएबल दिख रहे हैं ना होल्डिंग कंपनी के बुक्स में। लिस्ट लीजिए, देखिए पूरा मैच हो रहा है। ये भी देखिए कि जितने भी लोन रिसीवेबल दिख रहे हैं सब्सिडरीज के, इसमें हमारे इसमें ये लोन पेएबल नज़र आ रहा है ना, कोई चीज़ छूटी तो नहीं है। वैल्यूएशन को लेकर कोई स्पेसिफिक पॉइंट नहीं है, आप सिर्फ इतना अपने मन से एक ऐड कर सकते हैं। अगर फॉरेन करेंसी लोन है तो उसका कन्वर्जन प्रॉपर क्लोजिंग रेट पे होना चाहिए, it should be at closing rate. Rights and obligations की अगर बात करें तो क्या होल्डिंग कंपनी के पास में ये होल्डिंग कंपनी, होल्डिंग कंपनी ने प्रॉपर रेजोल्यूशंस पास करके अपने एमओए, क्या एमओए के हिसाब से लोन लेना इस तरह का अलाउड था क्या? इस तरह का लोन लेना अलाउड था क्या? मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में चेक करना चाहिए, उसको फॉलो किया है क्या? Presentation and disclosure schedule 3 के हिसाब से। अदर्स की अगर बात करें, अदर्स की अगर बात करें तो देखना चाहिए इंटरेस्ट रेट, सिक्योरिटी टर्म्स के हिसाब से है क्या। Verify the interest rate at which the loan has been obtained and particulars of the security. आप देखिए कि टर्म्स के हिसाब से जो इंटरेस्ट रेट बताया गया था, जो सिक्योरिटी बत-, जो इंटरेस्ट रेट बताया गया था, सिक्योरिटी बताई गई थी, वैसा हुआ क्या। सेक्शन 189 आपका ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है। It is a related party transaction और जितने भी रिलेटेड पार्टीज के नाम होते हैं, रिलेटेड पार्टीज के नाम, उनके साथ में क्या ट्रांजैक्शन किए, उसके सारे डिटेल्स एक रजिस्टर में मेंटेन किया जाता है, which is as per section 189, जो 189 के हिसाब से होता है। तो आपको देखना है कि वो बराबर फुलफिल हुआ ना, 189 रजिस्टर बराबर मेंटेन किया गया ना, और नोट्स टू अकाउंट से भी डिस्क्लोजर होगा इसका। तो देखिए एग्जिस्टेंस क्या डॉक्यूमेंट्स, और इसमें आप जोड़ सकते हैं कंफर्मेशन को भी। आपके दिमाग में आ रहा होगा तो कंफर्मेशन भी आप जोड़ लीजिए। देखिए ये पॉइंट्स कम नहीं पड़ने चाहिए, जितने पॉइंट्स रिलेवेंट है कुछ और आप रिलेवेंट पॉइंट्स इंक्लूड करना चाहे कर सकते हैं। एग्जिस्टेंस डॉक्यूमेंट्स सारे नज़र आने चाहिए, जो एग्जीक्यूट किए थे क्रेडिट परचेस के भी पूरे नज़र आ रहे हैं, मतलब इट एग्जिस्ट। लिस्ट भी हम लोगों ने लिस्ट से मैच हो रहा है। सब्सिडरी के बुक्स में जितने भी लोन्स रिसीवेबल है हमारे बुक्स में बराबर पेएबल दिख रहे हैं, सही है, करेक्ट। वैल्यूएशन में कुछ खास नहीं। राइट्स एंड ऑब्लिगेशन, तो सही में इस कंपनी, कंपनी के ऊपर क्या कंपनी पे ऑब्लिगेशन है क्या? हाँ भाई, कंपनी के एमओए ने ऑथराइज किया था, कंपनी के एमओए ने ऑथराइज किया था कि इस तरह का लोन लिया जा सकता है और उसके हिसाब से लोन लिया है, तो कंपनी पे ऑब्लिगेशन बनता है। लेकिन अगर बिना कंपनी, बिना कंपनी के एमओए के अगर इस तरह के लोन लिए गए हैं तो कंपनी पे ऑब्लिगेशन नहीं बनेगा। जो डायरेक्टर्स होंगे, जो कंपनी के डायरेक्टर्स होंगे, उसके ऊपर ही ऑब्लिगेशन बनता है। प्रेजेंटेशन, रिलेटेड पार्टी से लोन लिया है, शेड्यूल 3, ए एस 18, जब भी रिलेटेड पार्टी इन्वॉल्व होती है ए एस 18 आता ही है, करेक्ट। और अदर्स में रेट सिक्योरिटी बराबर है ना, सेक्शन 89 के हिसाब से रजिस्टर्स मेंटेन किए गए।
A S twenty nine, A S के काफ़ी क्वेश्चंस हैं, ए एस ट्वेल्व, ए एस के काफ़ी क्वेश्चंस हैं, मैंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लिखा भी है। इन क्वेश्चंस में भी अगर आपके मन में कोई सवाल आता है, कोई डाउट आता है, तो आप Audit Guru dot in discussion point area में जाइए, वहाँ पर उसको आप लिखिए और मेरे तक बात को पहुँचाइए, मैं क्वेरीज आपकी पूरी सॉल्व करता हूँ। Audit का जो मटेरियल है उसकी सारी क्वेरीज, इवन if अगर उसके अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी आ रहे हैं तो चिंता मत करिए, उतना तो मैं बता ही दूंगा। ये बहुत एक अच्छा सा केस है, मैं अच्छा सा केस है, मैं आप लोगों को बता दूं क्या केस है। एक ऐसा केस है कि एक ब्रांच है, ब्रांच ऑडिटर है, और वो ऑडिटर बोलता है कि ब्रांच ने एक लोन दिया है और ऑडिटर को लगता है कि ये लोन डाउटफुल है, पैसे नहीं मिलेंगे, पैसे डूब जाएंगे, इसके हिसाब से इसका प्रोविजन बनाना चाहिए, लेकिन ब्रांच ने उसको नहीं बनाया। तो ऑडिटर ने अपनी जो ब्रांच Audit Report थी उसको मॉडिफाई कर दिया, उसको क्वालिफाई कर दिया कि प्रोविजन की ज़रूरत थी, उन्होंने नहीं बताया, it is not showing to that extent true and fair view, बस ये एक ट्रांजैक्शन को छोड़ दो, बाकी सब सही है, ट्रांजैक्शन गलत है, उसने रिपोर्ट कर दिया। अब होल्डिंग कंपनी के पास ये बात आई, होल्डिंग कंपनी के पास ये बात आई तो ब्रांच ऑडिटर ने रिपोर्ट साइन करने के बाद, ब्रांच ऑडिटर ने रिपोर्ट साइन करने के बाद जब होल्डिंग कंपनी के पास ये रिपोर्ट आई तो बीच में ऐसा बताया मैनेजमेंट ने कि जो लोन डाउटफुल बोला जा रहा था, जिसके लिए प्रोविजन बोल रहे थे, वो पूरा का पूरा लोन रिकवर हो गया, it is completely recovered, पूरा रिकवर हो गया है। तो देखिए उन्होंने क्या बोला, बहुत simple, A S four, A S four का भी एग्जाम्पल दिया उन्होंने। पहले आप बताइए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर है, जितनी भी चीज़ें होती है साल ख़त्म होने के बाद में, साल ख़त्म होने के, होने के बाद till the time of, uh, approval of financial statements by board of directors, वो सारे सब्सिक्वेंट इवेंट्स है, एडजस्टिंग होते हैं, नॉन एडजस्टिंग होते हैं। अब ये खबर मिलना, ये इन्फॉर्मेशन मिलना कि पूरा का पूरा लोन रिकवर हो चुका है, ब्रांच का ए ब्रांच ने एक जो लोन दिया था पूरा का पूरा रिकवर हो गया। नाउ थर्टी फर्स्ट मार्च को कॉन्टिजेंसी था, डाउट था, वो डाउट पूरी तरीके से क्लियर हो रहा है ये इन्फॉर्मेशन मिलने से। तो it is a adjusting event, पक्का ये एडजस्टिंग इवेंट है। लोन ब्रांच का है, लोन ब्रांच का है, लेकिन पूरे कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइनलाइज करने से पहले ये हमको जानकारी मिली है, इससे, आ, क्लैरिटी मिलती है थर्टी फर्स्ट मार्च की जो कॉन्टिजेंसी थी उसको लेकर, उसका इफेक्ट ले बराबर।
और उसके हिसाब, उसका ये एडजस्टिंग इवेंट नेचर का है और क्लैरिटी हमको मिलती है। तो कंपनी को कोई प्रोविज़न की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने प्रोविज़न नहीं बनाया, मतलब सब सही किया हुआ है कंपनी ने। ऑडिटर को क्योंकि बराबर अकाउंटिंग दिख रही है, जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से एज ऑन टुडे बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन, सही अकाउंटिंग है, कोई प्रोविज़न की ज़रूरत नहीं थी, there is no need of any provision. तो ऐसे केस में, इन दिस पर्टिकुलर केस, ठीक है, हाँ, जो हेड ऑफिस का ऑडिटर है वो देखेगा अरे यार आ, कोई प्रोविज़न की ज़रूरत नहीं है, कोई प्रोविज़न नहीं बनाया हुआ है, तो absolutely fine, he is going to issue clean report. बात समझ रहे हैं आप? ब्रांच ऑडिटर ने रिपोर्ट क्वालिफाई किया था, चलो मटेरियल चीज़ थी, लेकिन एडिशनल इन्फॉर्मेशन वजह मिलने के वजह से प्रिंसिपल ऑडिटर भी ये सोच रहा है यार सब बराबर तो हो गया, एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल गई है, चीज़ें प्रूव हो गई है, उसके हिसाब से अकाउंटिंग हो गई है, तो मुझे उसको कोई रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं, मैं तो क्लीन रिपोर्ट दूंगा। इसलिए ऐसा बोलते हैं कि अगर सब्सिडरी ने, अ, सब्सिडरी ब्रांच ऑडिटर ने अपनी report, branch auditor, branch auditor ने अगर अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई कर दिया, ब्रांच ऑडिटर ने अगर अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई कर दिया, तो क्या प्रिंसिपल ऑडिटर ने भी अपनी रिपोर्ट को मॉडिफाई करना चाहिए? ऐसा नहीं है। पहले मटेरियलिटी चेक की जाती है। हो सकता है ब्रांच के लिए कोई चीज़ मटेरियल हो, लेकिन हेड ऑफिस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे जो इतना बड़ा फैला हुआ है उसके लिए मटेरियल ना हो, पहले वो चेक करो। दूसरा चेक करो वो रिजॉल्व हो पा रहा है क्या, क्या मैनेजमेंट के लोग उसको रिजॉल्व कर रहे हैं क्या। अगर हो पा रहा है तो बहुत बढ़िया, क्लीन रिपोर्ट दो। यहाँ पर ऐसे ही हो रहा है, मटेरियल आइटम था, बड़ा आइटम था, लेकिन रिजॉल्व हो गया ना, तो फिर जो प्रिंसिपल ऑडिटर है वो अपनी तरफ से तो क्लीन रिपोर्ट ही देंगे। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर 29 है, loss of inventory by theft, चोरी हुई है, इन्वेंट्री सब कॉन्ट्रैक्टर के पास है, सेल ऑफ एम्प्टीज बड़ा इंटरेस्टिंग है, और expenditure for advertisement in newspaper. Loss of inventory, loss of inventory by theft, अगर चोरी की है, चोरी हुई है तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले अगर चोरी हुई है हमको चेक करना है, पहले ये चेक कर लो कि पहले ये चेक कर लो कि क्या स्टॉक को इंश्योर किया गया था। पहले चेक कर लो कि क्या स्टॉक को insure, whether this particular stock was insured, क्या पॉलिसी लेकर इंश्योर्ड था for loss against the theft. अगर ऐसा था तो चेक करो कि कंपनी के लोगों ने क्लेम बना करके, क्लेम बनाकर फाइल किया है ना इंश्योरेंस कंपनी के साथ, इंश्योरेंस कंपनी के पास में फाइल किया है ना, वो देख लेना चाहिए। क्योंकि जब भी नुकसान होता है इंश्योरेंस कंपनीज को बताना चाहिए जल्द से जल्द। टाइम लिमिट होता है, पर्टिकुलर टाइम लिमिट के अंदर ही आपको बताना चाहिए। अगर आप नहीं बताएंगे तो क्लेम मिलने में दिक्कत हो सकती है, क्लेम मिलने में प्रॉब्लम हो सकता है। तो पहले तो इंश्योर्ड था क्या, अगर इंश्योर्ड था तो, अगर इंश्योर्ड था तो क्लेम लॉन्च किया क्या, देख लीजिए, क्लेम से डिटेल्स पता चलेंगे। क्लेम लॉन्च किया है और जो क्लेम लॉन्च किया है उससे डिटेल्स हमको पता चलेंगे कि कितना भाई साहब इन्होंने कितना स्टॉक था, कितना नुकसान हुआ है, कितना क्लेम ये लोग कर रहे हैं। ठीक है, फिर एफ आई आर चोरी हुई है, चोरी हुई है तो बट ऑब्वियस है कि इन्होंने फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट पुलिस के पास में एफ आई आर इन्होंने जाकर एफ आई आर सबमिट की होगी, मतलब एफ आई आर की होगी, तो जाकर देखिए भाई इंश्योरेंस का लॉज हो गया। फिर इन्होंने एफ आई आर के पास ये लोग, अ, पुलिस वालों के पास गए थे क्या, इन्होंने फर्स्ट एफ आई आर दर्ज करवाई क्या, ये प्रूव करता है। ये अगर एफ आई आर दिखती है प्रूव करता है कि जेन्युइन चोरी हुई है, सही में चोरी हुई है, करेक्ट। तो देखिए एफ आई आर है क्या। अब अगर एफ आई आर है, अगर एफ आई आर नहीं है तो रीजंस पूछिए फॉर नॉट फाइलिंग, क्यों फाइल नहीं की, दाल में कुछ काला है, हो सकता है। एफ आई आर फाइल क्यों नहीं की, हो सकता है कि कंपनी के अंदर के लोगों ने छुपा, अ, अंदर के लोगों ने ही चुराया है और वो लोग फंसना नहीं चाहते इसलिए उन्होंने एफ आई आर नहीं की है। जाके वैलिड रीज़न लीजिए उनसे। एफ आई आर के जो कंटेंट होंगे वो चेक करिए कि एफ आई आर में बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जितना बुक्स ऑफ अकाउंट्स में जितनी इन्वेंट्री थी उस डेट पर, जितनी हमने अकाउंटिंग एंट्री पास की है लॉस की, उतना ही एफ आई आर में नज़र आ रहा है ना, वही डिटेल्स एफ आई आर में नज़र आ रहे हैं ना, वो आप चेक कर लीजिए। और आखिरी में जो इन्वेंट्री चोरी हुई है वो ध्यान रहे कि वो इन्वेंट्री में अब ना आए, उसका तो लॉस बुक कर लिया होगा आपने, loss due to theft account debit to trading account credit, या फिर स्टॉक, स्टॉक अकाउंट क्रेडिट, आपने तो एंट्री पास कर ली होगी, उसको आप स्टॉक में मत बताइए। ऑफकोर्स अब वो स्टॉक आपका नहीं रहा।
देखिए, तो एक सीक्वेंस में था, हमको पता चला there is a loss due to theft. तो पहले तो इंश्योर्ड था क्या, पहले इंश्योरेंस लिया था क्या, क्लेम कर दिया। फिर पुलिस वालों के पास जाकर एफआईआर की क्या, नहीं की तो क्यों नहीं की, उसके रीजंस क्या थे, why it was not done, genuine reason भी हो सकते हैं। फिर एफआईआर के जो कंटेंट है, एफआईआर की जो बातें हैं और जो हमारे पास में एविडेंस है, अकाउंटिंग एंट्रीज है, वो आपस में मैच हो रही है। और ध्यान रखें साल के एंड में वो स्टॉक अब चोरी हो चुका है, वो हमारे क्लोजिंग स्टॉक पे ना रहे, हमारे क्लोजिंग स्टॉक में ना दिखे। नाउ जब भी ट्रांजैक्शंस होते हैं ना, हम फ्लो ढूँढने की कोशिश करते हैं। जब भी कोई एसेट्स और रिसीवेबल है, एसेट्स है, एसेट्स है, लाइबिलिटीज़ है, हम लोग फिर एक, एक जो हमारा असर्शन बेस्ड वैसा चलते। जनरली ये दो चीज़ों से हो जाएगा। हाँ, एक्सेप्शन होते हैं एक आधे कुछ, जैसे बैंक बैंक था, कैश एट बैंक, हम लोगों ने रिकन्सिलेशन पे ध्यान दिया, रिकन्सिलेशन पे ध्यान देकर हम लोगों ने उसको याद रखने की कोशिश की। तो हम कोशिश करते कि एक स्टैंडर्ड टेक्निक, एक स्टैंडर्ड फ्लो हो हर जगह पे, लेकिन अगर वो standard technique, standard technique, standard flow अगर नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है तो आप, आप चिंता ना करें, डोंट वरी अबाउट दैट। आपको मतलब मेजॉरिटी चीज़ें आपको एक फ्लो में रहेगा या फिर ये असर्शन में रहेगा, एक आध कुछ चीज़ें थोड़ी अलग भी हो सकती। सबके बारे में हम लोगों ने कमेंट किया, सबके बारे में हम लोगों ने बताया। तो क्लाइंट के पास में, क्लाइंट के पास में जो इन्वेंट्री थी, उसने वो इन्वेंट्री को फैब्रिकेशन के लिए, प्रोसेसिंग के लिए किसी और के पास भेजा है, उनके पास रखा है, और उसको अभी हमको चेक करना है। पहले तो ये क्या रियल ट्रांजैक्शन है क्या, इज इट रियल थिंग? तो आप देखिए रीज़न क्या है, इज इट लॉजिकल, मतलब क्या ये रेगुलर एक्टिविटी है, is it a regular activity कि हम लोग आए दिन गुड्स को भेजते रहते हैं इस तरीके से फैब्रिकेशन के लिए, इस तरीके से प्रोसेसिंग के लिए, इट्स ए नॉर्मल थिंग। अगर रियल है, if it is a real thing, तो it should be a usual normal transaction.
अगर है तो इट प्रूव्स कि इट्स रियल। कंफर्मेशन लेटर सामने वाले से कि हाँ हमारे पास में इतनी गुड्स है, इतने क्वांटिटी है, ये गुड्स है, ये क्वांटिटी है, ये, ये उसकी क्वालिटी है, इसके ऊपर इतना कॉस्ट इनकर कर चुके हैं, वो डिटेल हमको मिलना चाहिए। कंप्लीटनेस के बारे में कुछ लिखा नहीं है, लेकिन, uh, वी शुड सी डॉक्यूमेंट्स, जितने भी गुड्स भेजे गए हैं, जितने भी गुड्स भेजे गए हैं, फिर उसमें जितने वापस आए माइनस कर दीजिए, जो बचेगा उसको और बुक्स को मैच करिए कि भाई रिकॉर्ड्स के हिसाब से, ऑपरेशनल रिकॉर्ड्स के हिसाब से, ऑपरेशनल रिकॉर्ड्स के हिसाब से जितना गुड्स विद सप्लायर है उतना ही हमारे इसमें दिख रहा है ना, कंप्लीट है ना चीज़ें। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन हमने फैब्रिकेशन के लिए, प्रोसेसिंग के लिए गुड्स भेजे हैं, वो गुड्स हमने भेजे, प्रोसेसिंग हो रही है, प्रोसेसिंग हो रही है, लेकिन वो गुड्स हमारे हैं, they doing processing but they हमारे हैं। तो आपको देखना चाहिए कि गुड्स जब हमारे पास से गए थे तब तक की सारी कॉस्ट डब्ल्यू आई पी में आ चुकी है, फिर वहाँ पर क्या अलग-अलग प्रोसेसिंग चार्जेस है बड़े-बड़े, वो भी कॉस्ट में आना चाहिए। Even that, even that should come in cost, वो हमको कॉस्ट में इंक्लूड करना चाहिए। कॉस्ट और N R V which is lower, उसके हिसाब से वैल्यूएशन करना चाहिए। और प्रोविजन, जैसे अगर सामने वाला खर्चा करता है तो हम इन्वेंट्री कॉस्ट में तो ले ही लेंगे, एट द सेम टाइम उसका प्रोविजन भी बनाएँगे, प्रोविजन भी बनाएँगे कि भाई processing charges, conversion charges account debit, उसको हम लोग डेबिट करेंगे, और टू प्रोविजन अकाउंट क्रेडिट, कि सामने वाले को इसके लिए पैसा पेबल है। तो आप देखिए वैल्यूएशन में कि अगर गुड्स उसके पास में है तो उसको कितने में हमने, हमने कितना काम किया था, कितना कॉस्ट इनकर करके उसको भेजा था, फिर उसने कौन से कौन से फैब्रिकेटर ने कौन से कौन से खर्चे इनकर किए, ठीक है, फिर कॉस्ट मिल जाएगी पूरी, cost and R which is lower कर लो। प्रोविजन दिखना ज़रूरी है, अगर इन्वेंट्री के कॉस्ट में कुछ आपने लिया है तो उसको बुक करना पड़ेगा, उसको आपको बुक करना पड़ेगा, प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा, पी एन एल में आपको डेबिट करनी पड़ेगी ये एक्सपेंसेस, प्रोसेसिंग चार्जेस, और प्रोविजन क्रिएट करना पड़ेगा। ये जो एडजस्टमेंट वाला पॉइंट है।
कि भाई कंफर्मेशन लेटर लीजिए, पता करिए कितना स्टॉक है, फिर इसको इन्वेंट्री रिकॉर्ड से मैच करिए। अगर इन्वेंट्री रिकॉर्ड्स में, इन्वेंट्री रिकॉर्ड्स के अंदर अगर कोई डिफरेंस आ रहा है तो क्या उसको एडजस्ट किया गया क्या, whether it was properly adjusted. Presentation disclosure में इसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा under the head current assets, हमारी इन्वेंट्री में दिखाना है इसको, it's part of our inventory, ऐसा इसको बताना है। तो एग्जिस्टेंस की बात की, रीज़न होना चाहिए, कंफर्मेशन, वहीं पे एडजस्टमेंट्स, कंप्लीटनेस की हम लोगों ने बात की थोड़ी, मतलब यहाँ पर तो कुछ उसका स्पेसिफिक पॉइंट दिया हुआ है नहीं, फिर भी कोशिश करनी चाहिए लिस्ट लेकर देखे कुछ छूटा तो नहीं है। वैल्यूएशन में कॉस्टिंग की बात की, cost and which is lower, उसका दूसरा इफेक्ट प्रोविजन बनना चाहिए, एंड सो ऑन। देखिए आज थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा है मुझे, नॉट परफेक्टली फाइन, इसलिए क्लास थोड़ा सा लेट भी शुरू हुआ। सोच रहा था लूँ नहीं लूँ, लेकिन फिर लगा कि हाँ क्लास तो ले ही सकते। It may happen that I may take a break in between, जब मुझे ज़रूरत होगी मैं ले लूँगा। अपनी रेगुलर ब्रेक का टाइम तो हमारा फिक्स है, एट फोर्टी फाइव से लेके एट फोर्टी फाइव से लेके नाइन फिफ्टीन तक हमारा ब्रेक होता है। अगर मुझे लगा बीच में तो बीच में और पाँच दस मिनट का मैं break. Now sale of empties. Empties क्या होते हैं अभी? बहुत सी बार, आ, हमारे जो गुड्स होते हैं वो बड़े-बड़े कंटेनर्स में भेजे जाते हैं। Empties are nothing but empties, empties are nothing but, they are the containers, they are the containers in which main product is sent, main goods are sent. अगर तो इट इज ये drums, it can be in the, it can be in the form of drums, big big steel containers in which goods are filled. Empties मतलब ऐसी चीज़ें जिसके अंदर गुड्स को हम लोग भरते हैं, कंटेनर्स होते हैं, ड्रम्स होते हैं जिसमें भरते हैं और हम लोग हमारे कस्टमर्स को भेजते हैं।
और ऐसा होता है कि हम लोग जब कस्टमर वो गुड्स को यूज़ कर लेता है और खाली जो खाली कंटेनर्स है, ड्रम्स है या कोई भी आइटम है, वो वापस लेकर आता है, वापस लेकर आता है क्लाइंट के पास में। It brings it, they bring it back to the client, they bring it, they bring it back to the client, client के पास में लेकर आते हैं और क्लाइंट उसको खरीद लेता है, कंपनी उसको खरीद लेती है पैसे दे करके। चलिए ध्यान देंगे, ऐसी कुछ इंडस्ट्रीज़ होती है जिसमें गुड्स जब भेजने कस्टमर को तो हमको एम्प्टीज कंटेनर्स लगते हैं और बहुत सी बार कभी-कभी अगर ये बहुत महंगे हैं तो इसको बेचा जाता है, it is sold, it is, it is sold. लोग तो कैरी बैग सेल करते हैं, तो ये तो इसको सेल किया जाता है कंटेनर्स को। सपोज़ एक लाख दो लाख रुपए में इसको बेचा और उनको बोलते हैं कि वापस ला कर दोगे तो एट्टी परसेंट में हम खरीद भी लेंगे। उनको एनकरेज करते हैं, उनको एनकरेज करते हैं कि भैया ये एम्प्टीज कंटेनर्स वापस ला कर दीजिए, आपको उसके एट्टी परसेंट पैसे वापस मिल जाएंगे। क्या बोला है? सबसे पहले तो अगर इफ, अगर एम्प्टीज़ की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, वैल्यूएबल है, तो आपने उसका सेपरेट अकाउंट बनाना चाहिए। You should make, हम लोगों ने उसका सेपरेट अकाउंट बनाना चाहिए एम्प्टीज़ का हिसाब रखने के लिए। ओपनिंग स्टॉक कितना, ओपनिंग स्टॉक कितना है, कितने हम लोगों ने और परचेस किए, कितने, कितने हम लोगों ने कस्टमर्स को भेजे, कस्टमर्स को भेजे, आज कितना क्लोजिंग बैलेंस है, आज कितना क्लोजिंग बैलेंस है, इसका सेपरेट अकाउंट ही बनाना चाहिए। जैसे करेक्ट, इसका अलग से अकाउंट, तो सबसे पहले सेपरेट अकाउंट बनाइए। सेपरेट अकाउंट बन गया है, ओके फाइन। तो अगर बहुत वैल्यूएबल है तो आप देखिए इसका सेपरेट अकाउंट बनना चाहिए, बनाया है क्या, बनाया है। दूसरी बात, अब इसको बेचना शुरू किया, बेचा होगा सबसे पहले, से बेच, बेचा होगा तो आप एंट्री चेक करिए, एंट्री चेक करिए। अगर एम्प्टीज को बेचा है तो एंट्री चेक किया बराबर, cash account debit to sales, sale of empties account, credit sale the debtor account debit to sale of, to sale of, uh, empties account. तो बराबर अकाउंट तो मेंटेन किया, बराबर सेल की एंट्री सबसे पहले बेचते ही होंगे तो सेल की एंट्री बराबर है ना, है बराबर। अगर क्रेडिट पे सेल किया है, क्रेडिट पे सेल किया है तो देखो बराबर डेटर अकाउंट को डेबिट किया है ना, कैश सेल है बराबर कैश वसूल किया है ना। अगर क्रेडिट सेल है तो देखो बराबर डेटर को डेबिट किया है ना, उनसे कंफर्मेशन किया है ना, वो आप देख लीजिए, कंफर्मेशन बाद में आते हैं।
फिर उनको हमने भेज दिए चीज़ें, रिकॉर्ड कर लिया हम लोगों ने। अब हमारे पास में रिकॉर्ड होना चाहिए कि आपका जो एम्प्टीज अकाउंट है तो आपको बता देगा ओपनिंग इतना था, परचेस इतना था, इतना सेल हुआ, इतना क्लोजिंग है। आपको एम्प्टीज अकाउंट जो रहेगा वो बता देगा डिटेल में कि हमारे पास, हमारे पास में कितने एम्प्टीज रखे हुए हैं। और ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए कि कितनी जो एम्प्टीज है वो कस्टमर्स के पास, कस्टमर्स के पास में कितनी एम्प्टीज है पता होना चाहिए ईयर एंड पे। और ध्यान दे जो एंट्रीज बिक चुकी है, अब ईयर एंड पे ध्यान दे जब हम फाइनलाइज करें, जो एंट्री बिक चु-, जो एम्प्टीज बिक चुकी है कस्टमर्स को, हम लोग बेच चुके हैं, वो हमारे स्टॉक में ना दिखे, वो हमारे इन्वेंट्री में नहीं दिखना चाहिए, स्टॉक में नज़र नहीं आना चाहिए। एंड में उनसे कंफर्मेशन मंगवा सकते हैं, कंफर्म है कि भाई है ना, प्रॉपर सिचुएशन भी है ना, हमारी इन्वेंट्री में नहीं रहे, उनके पास में रहे। सपोज उनसे पैसे वसूल कर रहे हैं, उनसे प्रॉपर कंफर्मेशन आ रहा है ना, और वो प्रॉपर कंफर्मेशन आया, इस बात को मान रहे हैं, सही सब सिचुएशन बराबर है। आपको अंदाज़ा लगाना पड़ेगा कि भाई ये कस्टमर्स से पैसे रिसीवेबल है, एम्प्टीज़ के, एम्प्टीज़ के पैसे रिसीवेबल है, ये पैसे दे देंगे ना हमको, ये तो या तो पैसे दे दो, या तो पैसे दे दो, या फिर एम्प्टीज़ को रिटर्न कर दो, एम्प्टीज़ रिटर्न कर दीजिए। तो विश्वास हो रहा है ना कि पैसे मिल जाएंगे, नहीं तो फिर आपने प्रोविजन बनाने के बारे में सोचना चाहिए। आप हिसाब लगाइए कि how many empties customers में return after the close of the year, कितने भेज सकते हैं उसके हिसाब से, कितने लोग भेजेंगे कितने लोग नहीं भेजेंगे, वो आपको हिसाब लगाना पड़ेगा। चलिए देखिए, इंटरेस्टिंग था, फिर से आप लोगों को बता दूं एक बार। एम्प्टीज़, अगर एम्प्टीज़ कंटेनर्स काफ़ी वैल्यूएबल है तो उसका सेपरेट अकाउंट बनाइए, सारे डिटेल्स वहाँ पे मेंटेन करिए। आप अकाउंट्स के बारे में ओपनिंग स्टॉक बराबर आया ना, परचेस बराबर डेबिट हुआ ना, सेल्स क्लोजिंग था, फिर यहाँ पे सेल हुआ होगा, कैश सेल हुआ तो बराबर एम्प्टीज़ का कैश सेल हुआ, पैसे मिले ना, क्रेडिट सेल हुआ तो बराबर उसको डेबिट हुआ ना, करेक्ट। फिर कस्टमर को आपने डेबिट कर दिया है, बहुत अच्छी बात है। नाउ अब ईयर एंड पे ये साल भर चल रहा है, साल भर चल रहा है, ईयर एंड पे ध्यान रखना है जो हम बेच चुके हैं, जो बेच चुके हैं वो हमारे स्टॉक में ना आए, वो हमारे स्टॉक में ना आए, कस्टमर्स से रिसीवेबल वो नज़र आए, हम लोग कंफर्मेशन ले कि भैया तेरे पास सही में तेरा बैलेंस आउटस्टैंडिंग है ना, पैसे देने वाला है ना, कब देने वाला है, वो कंफर्मेशन ले ले। उसके बेसिस पे ठीक है, या फिर हमारा हमको पता, और ये भी ध्यान रखें, मतलब कंफर्मेशंस भी ले लीजिए, हमारा अंदाज़ा क्या होता है कितने लोग वापस देंगे कितने नहीं देंगे, पैसे डुबाएंगे, इन सबको ध्यान में रख के प्रोविजनिंग बनवाइए, प्रोविजन बनवाइए, प्रोविजन बराबर है क्या। थोड़ी सी सीक्वेंस में यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। चलिए, एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट की अगर हम लोग बात करते हैं, if we talk about advertisement, advertisement का एक्सपेंडिचर बहुत लाखों करोड़ों में अगर खर्चा बुकड है, कैसे चेक करें? सबसे पहले तो एक पूरा डिटेल लिस्ट शेड्यूल लीजिए, कितने एडवर्टीजमेंट्स हम लोगों ने किए, पूरी एंट्रीज लीजिए, रैंडमली कुछ एडवर्टीजमेंट की एंट्री सिलेक्ट करिए। सबसे पहले न्यूज़पेपर, कॉपी ऑफ न्यूज़पेपर, जहाँ पे, जहाँ पर ये एडवर्टीजमेंट डिस्प्ले हुई है वो लीजिए। देखिए एडवर्टीजमेंट डिस्प्ले होगी ना, एडवर्टीजमेंट डिस्प्ले होगी, तो जहाँ पर डिस्प्ले उसकी कटिंग देखिए पहले, फाइन। और इतना ही नहीं, सारे इश्यूज ऑफ द न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर की कटिंग देखिए, हाँ हुई थी, अगर उसने प्रॉमिस किया था, जैसे न्यूज़पेपर होते हैं, न्यूज़पेपर में रीजन वाइज अलग-अलग सप्लीमेंट्स बनते हैं, मतलब जैसे अगर मैं बात करूँ दैनिक जागरण, दैनिक भास्कर, दैनिक भास्कर अगर मैं बात करूँ तो दैनिक भास्कर के हर रीजन के लिए, हर रीजन के लिए अलग-अलग, अ, उनके पेपर्स होते हैं, करेक्ट। महाराष्ट्र में है, विदर्भ रीजन के लिए अलग होगा, मध्य प्रदेश के लिए अलग होगा, अलग-अलग वर्जन्स होते हैं। तो आप देखिए पहले तो कि सही में प्रिंट हुआ है ना, और जितने इश्यूज प्रॉमिस किए थे सभी के सभी इश्यूज में उसको प्रिंट किया गया ना, वो कंफर्म करिए, करेक्ट। चलिए डन। अगर न्यूज़पेपर ऐड दिया है तो न्यूज़पेपर ऐड खुद देखा, सारे इश्यूज चेक कर लिए, उसका कंटेंट देखिए कोई पर्सनल नेचर का नहीं होना चाहिए। जो एडवर्टीजमेंट है, करेक्ट, एम्प्लॉयज़ को बर्थडे विश कर रहे हैं, उनकी एनिवर्सरी विश कर रहे हैं, सब नहीं चलेगा भैया। It won't do, it won't help, it won't help. ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें हेल्प नहीं करने वाली।
तो बिजनेस का एडवर्टीजमेंट होना चाहिए। कंटेंट देखो, आपने देखिए प्रिंट हुआ है, कंटेंट समझो, बिजनेस का होना चाहिए। Date of advertisement current year का है तो करंट ईयर एक्सपेंस आएगा, करंट ईयर का है तो करंट ईयर एक्सपेंस है, नहीं तो अगले साल का है। फिर फाइनली उसका बिल हमको आता है, तो बिल देखिए, बिल देखिए कि क्या रेट से चार्ज किया है, कितनी बड़ी एडवर्टीजमेंट है, क्या रेट से चार्ज किया है, कैलकुलेशंस बराबर है ना। स्क्वायर सेंटीमीटर्स में होता है, न्यूज़पेपर के जो ऐड देते हैं वो स्क्वायर सेंटीमीटर्स में होते हैं, half page ad, half page ad, full page ad, उससे बड़ा ऐड, वो देखिए। फिर इसके बाद में टीडीएस, इंश्योर्ड टीडीएस, जब हम एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर पे करेंगे तो हम लोग टीडीएस डिडक्ट करेंगे। तो देखिए सीक्वेंस में खर्चा दिख रहा है, रैंडमली कुछ सिलेक्ट करिए, उसका न्यूज़पेपर का कटिंग चाहिए, सभी इश्यूज में जाना चाहिए, उसका कंटेंट पढ़िए बराबर है ना, उसकी डेट देखिए करंट ईयर में है ना, फिर उसका बिल आता है, उसके रेट्स, उसके कैलकुलेशंस बराबर है ना, फिर उसका पेमेंट होता है, उसका पेमेंट होता है तो वो आप पेमेंट भी देखिए कि जो पेमेंट है वो करते वक्त टीडीएस करेक्ट, टीडीएस काटा गया ना, डिडक्शन ऑफ टीडीएस। और अब सर्विस टैक्स नहीं है, अब तो जीएसटी है, जीएसटी इनपुट हो सकता है, जीएसटी इनपुट हम एलिजिबल है क्या, हमने लिया है क्या, ठीक है। फिर बहुत ही आसान प्रोविजंस वर्सेस स्पेसिफिक रिजर्व, ये बचपन से हम लोग पढ़ रहे हैं। प्रोविजन दो चीज़ों के लिए बनाए जाते हैं। अगर, अगर कंपनी कोई एक्सपेंस इनकर कर रही है, लॉस इनकर कर रही है और पैसा पेबल है, पैसा पेबल है तो उसके लिए प्रोविजन बनाया जाता है। या फिर कंपनी का कोई एसेट की वैल्यू गिर रही है, डिमिनिशन इन वैल्यू है, diminution in value of the asset है, करेक्ट, तो फिर, तो फिर उस केस में भी, उस, उस पर्टिकुलर केस में भी प्रोविजन को बनाया जाता है, प्रोविजन is made.
तो दो केस में प्रोविजन बनाए जाते हैं। जो प्रोविजन है, provision, provision is, provision is charge against the profit. वो चार्ज अगेंस्ट द प्रॉफिट है, वो मैंडेट, प्रोविजन मैंडेटरी नेचर का होता है भाई। लाइबिलिटी इनकर की तो प्रोविजन बनाना पड़ेगा, लॉस है तो प्रोविजन बनाना ही पड़ेगा, डिमिनिशन वैल्यू है तो करना ही पड़ेगा। मैंडेटरी नेचर का होता है, कंपनी को करना ही पड़ता है, करेक्ट। तभी कंपनी का PNL true and fair view देगा, सही फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बताएगा। It is a charge against the profit, it's mandatory. So provision is nothing but a liability. Provision can be a liability or diminution value of, uh, it's a liability, diminution value of in, uh, of the asset. The only point is we are not able to, we are not, uh, we cannot, substantial accuracy नहीं होती. It is an estimate amount. There is no substantial accuracy. Correct? कई एग्जाम्पल आपके provision, provision for income tax is an example. Provision for depreciation, that is reduction value of the asset, is example. Specific reserve, reserves are generally voluntary in nature. Reserves voluntary in nature होते हैं, ठीक है, प्रॉप-, किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए बनाए जाते हैं और प्रॉफिट्स को, और प्रॉफिट्स को धीरे प्रॉफिट्स को ट्रांसफर किया जाता है रिजर्व्स बनाने के लिए। तो reserves are voluntary in nature, they are for specific purpose, profits are transfer for that purpose. Reserve, specific reserve की बात करूँ, sinking fund, debenture redemption fund, debenture redemption के लिए sinking fund, sinking fund, building fund, dividend ex, dividend equalisation fund पुराना होता है, correct, development rebate reserve and so on. It is transfer of profit, it is not charge, it is not charge, it is voluntary, it's voluntary transfer of profits है, ये कोई खर्चा नहीं है। It, it is not, it is not for any expense, कोई एक्सपेंस के नहीं है, ये हमने अलग से करके रखा है। रिजर्व्स हम इसलिए बनाते हैं ताकि उतना करस्पॉन्डिंग पैसा बिजनेस में रिटेन हो, रिटेन हो और जिस पर्पस के लिए रिटेन किया उस पर्पस के लिए यूज हो। इतना इंपॉर्टेंट मुझे नजर नहीं आता, लेकिन अब आया तो हम लोगों ने कवर कर लिया। एडवांस गिवन टू डायरेक्टर, आइए एडवांस गिवन टू डायरेक्टर। सबसे पहले लोन का कंप्लायंस। अगर आपने एडवांस दिया है डायरेक्टर को, अगर आपने एडवांस दिया है डायरेक्टर को, तो सबसे पहले लोन का कंप्लायंस।
लोन का कंप्लायंस ज़रूरी है। आ, आपके एक्ट का कंप्लायंस सेक्शन 185, जब भी डायरेक्टर को लोन दिए जाते हैं सेक्शन 185 के प्रोविजंस फुलफिल होने चाहिए, तो हमको उसका पहले प्रोविजन फुलफिल हो रहा है क्या वो देखिए। फिर आर्टि-, उससे छोटा आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में पावर था क्या, पावर था क्या डायरेक्टर्स को लोन देने का, डायरेक्टर्स को लोन देने का पावर था क्या, वो आप चेक कर लीजिए। तो पहले लॉ के हिसाब से चीज़ें बराबर थी क्या, नंबर वन। आर्टिक, फिर उससे छोटा आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के हिसाब से बराबर थी क्या। फिर कॉन्ट्रैक्ट बना होगा, लीगल कॉन्ट्रैक्ट होगा, टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़िए। It should not be prejudicial to the interest of the company, company के लिए हार्मफुल नहीं होना चाहिए। पढ़िए उसके terms and conditions, interest rates देखिए। देन उसकी अकाउंट, जब हमने लोन दिया होगा अकाउंटिंग एंट्री पास हुई होगी, पेमेंट किया हम लोगों ने, देखिए bank book, bank book, cash book, वहाँ उसके सपोर्टिंग वाउचर्स, उसकी अकाउंटिंग एंट्रीज देखिए। फिर रेगुलरली उससे इंटरेस्ट वसूल कर रहे हैं ना वो देखिए। कंफर्मेशन लीजिए कितना, उनसे पूछिए कितना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है। बहुत सारे सबूत ले रहे हैं, वन ऑफ देम इज कि उनसे कंफर्मेशन लीजिए। बच्चों को ऐसा लगता है सर वो सच क्यों बोलेगा, अरे एक तो सब लोग चोर नहीं होते, सब लोग झूठे नहीं होते। हाँ कुछ तो होते हैं, कुछ तो होते हैं झूठ बोलते हैं, चोर भी होते हैं, लेकिन सब ऐसा होता है ऐसा नहीं है। और सिर्फ उनके ऊपर थोड़ी भरोसा नहीं, उसके अलावा और भी चीज़ें उसके लिए भी हम भरोसा कर रहे हैं ना भैया। फिर उसके बाद उसको बराबर बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट में बराबर शो किया ना लोन्स गिवन टू डायरेक्टर्स, क्योंकि उसको अलग से बताना पड़ता है। और ए एस एटीन में भी रिलेटेड पार्टी को दिया है तो उसको अलग से बताना पड़ता है। देखिए पॉइंट्स है, लेकिन ये अगर ये सीक्वेंस में याद रखेंगे, डायरेक्टर को लोन दिया, पहले लॉ का कंप्लायंस, फिर ए ओ का कंप्लायंस, फिर अग्रीमेंट, अग्रीमेंट के बाद में पेमेंट के डिटेल्स, आपके बराबर पेमेंट के डिटेल्स हो गए, करेक्ट। फिर उस देने के बाद रेगुलरली इंटरेस्ट वसूल कर रहे हैं ना हम लोग। आखिरी में कंफर्मेशंस लीजिए, केयरफुली उसको दिखाइए, नोट्स टू अकाउंट्स में loan given to directors, A S eighteen में भी it is a related party transaction, उसको वहाँ पे अलग से बताना चाहिए। अगर आपको फ्लो मिल जाए ना एक बार, एक बोलने का तरीका, बताने का तरीका मिल जाए, तो मैं आपको बताऊँ आपके प्रॉब्लम्स बहुत अच्छे से सॉल्व हो सकते हैं। Let's take a 5 minute break, 5 मिनट का ब्रेक लेते हैं। आप लोग भी 5 मिनट का ब्रेक ले लीजिए।
चलिए रिपेमेंट ऑफ फॉरेन लोन की बात करते हैं। पहले तो लोन का अग्रीमेंट बना होगा, फॉरेन लोन लिया है तो फॉरेन लोन का अग्रीमेंट होगा। देखिए ट्रांजैक्शन का जो फ्लो है ना वो सबसे प्यारी चीज़ है, जितनी चीज़ें आप फ्लो में याद रख सको उतना बेस्ट है। पहले अग्रीमेंट बना होगा, अग्रीमेंट पढ़िए कि अग्रीमेंट के टर्म्स क्या है, कितना बड़ा लोन है, कौन से फॉरेन करेंसी में है, किससे लिया है, कब उस, क्या उसका इंटरेस्ट रेट है, कब उसको रिपे करना है, उसका आप नॉलेज ले लीजिए और उससे चेक करिए कि लोन बराबर आपको सही लोन दिख रहा है ना, सही इंटरेस्ट दिख रहा है। फिर लोन लेने के बाद में इंस्टॉलमेंट शुरू हुए होंगे तो इंस्टॉलमेंट्स देखिए, अग्रीमेंट के हिसाब से इंस्टॉलमेंट्स पे किए हैं ना, और इंस्टॉलमेंट्स को proper foreign currency rate use किया है। इंस्टॉलमेंट के वक्त उस दिन जो रेट चलता है या फिर एवरेज रेट भी चलता है एज पर एस इलेवन, उस दिन का रेट एवरेज रेट उसके हिसाब से कन्वर्ट करके उसकी अकाउंटिंग हमको देखनी होगी। Then कितने इंस्टॉलमेंट्स पे किए हो देखा आपने, इसके लिए परमिशन लगती है, आरबीआई से परमिशन लगती है। तो आरबीआई से परमिशन अगर उसमें मैं बोलूँ तो आप एक काम करिए, आप पहले आरबीआई से परमिशन लेनी पड़ेगी और फिर इंस्टॉलमेंट्स पे होंगे। तो आरबीआई से परमिशंस ली क्या, आरबीआई से परमिशंस ली गई क्या, वो देखिए आप, वो देखिए। और उसके बाद में इंस्टॉलमेंट्स पे हुए क्या, बराबर। पहले अग्रीमेंट बना होगा, अग्रीमेंट से चेक करिए, फिर आरबीआई से परमिशन ली क्या पेमेंट्स करने के लिए, रिपेमेंट्स करने के लिए, फिर, अ, बराबर रिपेमेंट्स हुए ना वो चेक करिए, बराबर रेट से कन्वर्ट हुआ ना। एक्सचेंज रेट, जो एक्सचेंज रेट होगा वो एक्सचेंज रेट आप बैंक, आप, अ, बैंक से एक्सचेंज रेट कंफर्म करिए, यही एक्सचेंज रेट चल रहा था ना वो पर्टिकुलर, पर्टिकुलर डेट के ऊपर, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। जो भी गेन लॉस आएगा, गेन लॉस आएगा, जो भी, अ, गेन लॉस है, लोन बुक हुआ था सत्तर रुपये के हिसाब से, लेकिन आज इंस्टॉलमेंट जब पे कर सेवेंटी फाइव का रेट है, तो गेन लॉस बराबर डेबिट किया है ना पी एन एल में एज पर एस इलेवन, वो देखिए। फिर ईयर एंड पे कंफर्म, कंफर्मेशन लीजिए इतना बैलेंस आउटस्टैंडिंग है और बराबर ट्रांसलेट हुआ है ना, क्लोजिंग जो क्लोजिंग है बराबर क्लोजिंग रेट पे ट्रांसलेट हुआ है ना। देखो कितना सिंपल है, बोलने के लिए यहाँ पे सात पॉइंट है, लेकिन पहले अग्रीमेंट होगा, अग्रीमेंट से चेक किया, फिर इंस्टॉलमेंट पे करने के लिए आरबीआई से प्रायर परमिशन ली, फिर इंस्टॉलमेंट्स बराबर है अग्रीमेंट के हिसाब से, उसकी बराबर अकाउंटिंग हुई, उसका प्रॉफिट लॉस बुक हुआ, प्रॉफिट लॉस, उसका बैंक रेट से मैच हो रहा है, प्रॉफिट लॉस बराबर बुक हुआ। प्रॉफिट लॉस बुक होने के बाद में आपका ईयर एंड आया, ईयर एंड पे आपका ईयर एंड आया और ईयर एंड पे जो लोन था, ईयर एंड पे जो लोन था, करेक्ट, वो लोन बराबर, अ, उसको रीस्टेट किया हुआ है, उसका प्रॉफिट लॉस बुक किया है, दैट्स इट। और पूरे के पूरे पॉइंट्स एज इट इज़ तो आप याद रख ही नहीं सकते। अगर आप एट्टी परसेंट भी पॉइंट्स लिख दे तो मुझे लगता है कि ब-, बहुत अच्छी चीज़ है। और अभी खास बात क्या हो रही है, ज़्यादा बड़े क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे, तीन या चार मार्क, तीन या चार मार्क के क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके हिसाब से हमको तैयारी करके रखनी। Now grant received for reimbursement of revenue expenditure, government grant देता है ना जी, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ग्रांट देता है, आप कोई खर्चा करो और रियम्बर्स करता है, अगर आप प्रॉपर पर्पस के लिए, सही पर्पस के लिए अगर आप खर्चा करोगे, सही पर्पस के लिए अगर आप खर्चा करोगे तो आप लोगों को ग्रांट मिलेगा। You will, you will be, uh, सही पर्पस के लिए खर्चा करो तो ग्रांट मिलेगा। जैसे गवर्नमेंट ने बोला है, गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर आप, uh, सोलार एक्सपेंडिचर करते हो, सोलार इक्विपमेंट्स लगाते हो, तो उसको हम रियम्बर्स करेंगे ना जी, आपको पैसे देंगे, फिफ्टी परसेंट पैसे देंगे, थर्टी परसेंट पैसे देंगे, ऐसे बहुत सारी स्कीम्स आती है। तो फिर अगर पैसे मिले हैं, अगर पैसे मिले हैं तो पहले अप्रूवल्स, अप्रूवल्स आते हैं, ग्रांट, उसकी पहले ग्रांट्स के लिए अप्लाई एप्लीकेशन भेजते हैं, ग्रांट के लिए एप्लीकेशन भेजते हैं, एप्लीकेशन के बाद में अप्रूवल आते हैं, डॉक्यूमेंट्स आते हैं और उसके बाद में पैसा आता है। तो इसी में आप वो पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकते हो। उन्होंने बोला नहीं, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि भाई एप्लीकेशंस भी होते हैं, अप्रूवल्स होते हैं, ग्रांट तो एप्लीकेशंस होंगे, अप्रूवल्स होंगे, उसके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होंगे, उससे आप चेक करिए। फिर ग्रांट मिला है ना पैसा, उसका कोई टर्म्स एंड कंडीशंस है क्या कि ये पैसा, ये पैसा पर्टिकुलर पर्पस, मतलब ये जो पैसा है ये पर्टिकुलर पर्पस के लिए ही यूज़ करो, ऐसे ही यूज़ करो, कैंसर पेशेंट्स के लिए ही यूज़ करो, कोई टर्म्स एंड कंडीशंस है क्या? इतना सैलरी में पे करो, इतना इक्विपमेंट में पे करो, वो टर्म्स एंड कंडीशंस भी देखिए, यूटिलाइजेशन उसके हिसाब से, क्योंकि अगर नहीं होगा तो ग्रांट रिफंडेबल हो जाएगा, ग्रांट रिफंड करना पड़ेगा, रिफंड की एंट्रीज लगानी पड़ेगी। तो पहले आप, अ, एप्लीकेशंस, अप्रूवल, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट से चेक किया, टर्म्स एंड कंडीशन क्या थी वो पढ़ी, उसको यूज़ कर रहे क्या बराबर। फिर नोट्स टू अकाउंट्स में डिस्क्लोज करना पड़ेगा किस नेचर का ग्रांट था, क्यों ग्रांट था, और डिस्क्लोज किया क्या बराबर। और अगर फॉरेन कंट्रीब्यूशन है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन तो फॉरेन, फॉरेन अगर ग्रांट है, फॉरेन ग्रांट अगर मिला है तो साल ख़त्म होने के बाद में गवर्नमेंट को बताना भी पड़ता है। फॉरेन कंट्रीब्यूशन के लिए एक्ट लगता है, गवर्नमेंट को बताना पड़ता है फॉरेन फंडिंग के बारे में। फॉरेन फंडिंग अगर हुई है, फॉरेन फंडिंग अगर हुई है, फॉरेन फंडिंग हुई है तो रिपोर्टिंग करनी पड़ती है home ministry of home, correct, ministry of home को बताना पड़ता है कि इतना हमको फॉरेन कंट्रीब्यूशन मिला है। सर ऐसा क्यों? ये इतिहास रहा है, दुश्मन देशों ने, दुश्मन देश क्या करते हैं, जैसे रशिया के साथ हुआ, रशिया में, रशिया के जो दुश्मन देश थे खासकर यूएस, उन्होंने इतनी फंडिंग की, इतना पैसा भेजा रशिया के अंदर, रशिया के अंदर के जो इविल एलिमेंट्स थे, इविल एलिमेंट्स थे जो सोसाइटी के दुश्मन थे, उनको बहुत फंडिंग की, अंदर ही अंदर प्रोटेस्ट करवाए, अंदर ही अंदर प्रोटेस्ट करवाए और रशिया के टुकड़े हो गए पूरे। तो ये काफ़ी देशों में हुआ ऐसा, जैसे अभी, अ, पाकिस्तान है, चाइना है, ये कहीं से फॉरेन फंडिंग करवाएँगे इंडिया में, कुछ ऐसे एनजीओज, कुछ ऐसे जगह पे फंडिंग करवाएँगे और वो इंडिया में अनरेस्ट फैलाएँगे, सोशल अनरेस्ट फैलाएँगे। ऐसा होता है, हुआ है। इसलिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन आता है तो गवर्नमेंट को बताना पड़ता है इसके बारे में इतना पैसा मिला है। तो पहले अप्रूवल्स के बारे में बात करिए, पहले एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस और अप्रूवल्स के बारे में बात करिए, डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करिए, फिर उसके टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में बात करिए, फिर उसका डिस्क्लोजर के बारे में बात करिए, और आखिरी में नोट्स टू अकाउंट्स हमको, हमको साल ख़त्म होने के बाद में गवर्नमेंट को बताना पड़ता है इसके बारे में, उसके बारे में बात।
Deferred tax liability, deferred tax liability यहाँ पे डिस्कस करने के लिए नहीं बैठ सकते हम लोग। ए एस ट्वेंटी टू लिखा हुआ है मैंने वहाँ पे सिर्फ। फिर ए एस सिक्सटीन है, ए एस नाइन है, ए एस इलेवन के क्वेश्चंस है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में नहीं जा सकते बच्चों हम लोग। General principles of verification of assets, क्या चीज़ें हम लोगों ने चेक करनी चाहिए, हम लोग पढ़कर आए, अभी हम हमारा शॉर्टकट ही उसी के ऊपर है। पहले हम लोगों ने एग्जिस्टेंस, एसेट्स फिजिकली एग्जिस्ट होते हैं क्या, फिजिकली एग्जिस्ट है क्या, जैसा बोला है वैसा एग्जिस्टेंस है क्या, क्या उनकी कंडीशन बराबर है, फिजिकली एग्जिस्ट करते क्या, कोई सभी एसेट्स की बात कर रहे हैं, फिक्स एसेट्स, इन्वेंट्री एग्जिस्ट करते हैं क्या, हमारे कस्टडी में है क्या, हमारे कस्टडी में है क्या, हमारे कंट्रोल एग्जिस्टेंस में है क्या हमारे पास में। फिर उसके बाद, अ, उसकी कंडीशन कैसी है, मशीन्स वर्किंग कंडीशन में है क्या, स्टॉक अच्छी कंडीशन में है क्या, डैमेज डिफेक्ट नहीं तो नहीं, ऑब्सोलीट तो नहीं है, ये चेक करना होता है हमको, एग्जिस्टेंस चेक करते हैं। फिर उसके बाद में कंप्लीटनेस के बारे में बोला नहीं है, आप लिख दीजिए ना कंप्लीटनेस के बा-, कंप्लीटनेस के बारे में बोला नहीं है, हम खुद भी ऐड कर सकते हैं कंप्लीटनेस को। फिर चलो ऐड करते हैं हम लोग। कोई आइटम छूट ना जाए, इसलिए प्रैक्टिकल लाइफ में जो हमको देखने को मिला वो सब बुक्स ऑफ अकाउंट्स में दिख रहा है कि बार बार चेक करना पड़ता, कुछ छूट ना जाए, कंप्लीटनेस। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन के लिए वैल्यूएशन उसमें पहले हमेशा कॉस्ट आती है, three A three B, actually उसी से रिलेटेड है हमेशा कॉस्ट। कोई भी एसेट जब पहली बार बुक होता है तो कॉस्ट भी बुक होता है, तो सारे cost, all the cost incurred to bring asset to present position and location, सारे कॉस्ट उसमें इंक्लूड किए गए ना। जब तक एसेट रेडी फॉर यूज नहीं होता उसके हिसाब से, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से सारे कॉस्ट, ठीक है, मटेरियल, लेबर, ओवरहेड, सब कुछ हम लोगों ने उसमें इंक्लूड किए ना, केयरफुली इंक्लूड किए ना। रिपेयर्स में भी जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट देने वाले रिपेयर्स है उसको हमने इंक्लूड किया ना। फिर वैल्यूएशन, एसेट्स को कभी कभी फिक्स एसेट्स को रिवैल्यू किया जाता है, इन्वेस्टमेंट को कॉस्ट और market value which is lower किया जाता है, इन्वेंट्री और कॉस्ट और एनआरवी विच इज लोअर वो बराबर किया ना।
फिर राइट्स एंड ऑब्लिगेशन, ये हम सब पढ़कर आए। टाइटल डीड्स हमारे नाम पर है ना, जो लीगल डॉक्यूमेंट्स है, जो लीगल जो लीगल डॉक्यूमेंट्स है, टाइटल डीड्स है, टाइटल डीड्स है, वो हमारे ही नाम पर है ना, हमारे ही नाम पर है ना, वो हम लोगों को देखना ज़रूरी है। फिर आखिरी में प्रेजेंटेशन, शेड्यूल थ्री के हिसाब से सही heading, fix assets, investments, current assets सही हेडिंग में गया है ना, नोट्स टू अकाउंट्स में जितने प्रॉपर डिस्क्लोजर्स दिए थे वो दिए हैं ना, वो हमको देखने पड़ते हैं। ये हम पढ़कर आए। अब ये A S ten, A S ten, A S ten की चीज़ें हैं। ये रिजर्व्स वर्सेस प्रोविजन, पहले हम लोगों ने क्वेश्चन देखा है, वहाँ पे रेफर करिए। ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल पे आइए, बड़ा ही प्यारा, बहुत सिंपल ट्रेड पेबल की अगर हम बात करते हैं, let's talk about trade payable. Trade payable की अगर हम लोग बात करते हैं, एग्जिस्टेंस के लिए बेस्ट है कंफर्मेशन। आप ट्रेड पेबल से कंफर्मेशन मंगवाइए, वो खुद अगर लिख कर दे रहे कि हाँ इतना, इतना पैसा हमको, इतना पैसा हम लोगों को कंपनी से रिकवर करना है, तो बहुत अच्छा सबूत है, एग्जिस्टेंस प्रूव करता है, असली क्रेडिटर्स है। सब्सिक्वेंट पेमेंट आपको दिख रहा है साल ख़त्म होने के बाद मार्च के बाद अप्रैल मई में पेमेंट किए गए हैं, अप्रैल, अप्रैल मई में पेमेंट किए गए हैं। अगर अप्रैल, अगर अप्रैल मई में पेमेंट किए गए, अगर ऐसा आपको नज़र आता है, आपको नज़र आ रहा है कि पेमेंट्स किए गए, तो वापस प्रूव करता है कि भाई क्रेडिटर असली थे, पेमेंट हुए मतलब असली क्रेडिटर होंगे ना। आप देखिए कोई रिवर्सल एंट्रीज तो नहीं है, क्रेडिटर रिवर्स तो नहीं किए भाई, मतलब साल में परचेस टू क्रेडिटर की एंट्री बहुत सारी थी और साल खत्म होने के बाद रिवर्स हो रहे हैं, क्रेडिटर डेबिट टू परचेसेस, तो फिर उससे हमको शक होता है कहीं नकली क्रेडिटर्स तो नहीं है। बहुत सिंपल आसान सा एग्जिस्टेंस के लिए कंफर्मेशन आपको सबूत दे देगा, सब्सिक्वेंट पेमेंट आपको सबूत दे देगा, रिवर्सल ऑफ, uh, एंट्रीज जो है, रिवर्सल ऑफ एंट्रीज जो है वो आपको अच्छे खासे सबूत दे देगी।
फिर एग्जिस्टेंस के बाद में हम लोग कंप्लीटनेस की बात करते हैं, कोई क्रेडिटर छूट तो नहीं गए। कट ऑफ प्रोसीजर, साल जब खत्म होता है तो खत्म होने के आखिरी के आखिरी के आखिरी के जो कुछ दिन है, पाँच दस दिन है, उसके आप देखिए गुड रिसीव नोट देखिए, जितने गुड्स मिले हैं उसका परचेस बुक होना चाहिए, उसका क्रेडिटर बुक होना ही होना चाहिए। कट ऑफ प्रोसीजर्स, इस साल के ट्रांजैक्शन अगले साल ना चले जाए, और अगले साल की भी चेक करिए, अगले साल के इस साल ना आ जाए। कंप्लीटनेस आपको चेक करना है, कट ऑफ प्रोसीजर, इस साल के अगले साल ना जाए, अगले साल के इस साल ना आए, ठीक है, वो आप देख लीजिए। और एक बता रहा हूँ कि गुड्स इन ट्रांजिट, अगर परचेस करते वक्त हमारा ट्रांसपोर्टर है तो जो ट्रांजिट में गुड्स है वो हमारे गुड्स है, रिस्क और रिवॉर्ड्स हमारे हैं, हमारे बुक्स में गुड्स इन ट्रांजिट बुक होना चाहिए, वो देख लीजिए बराबर है क्या। फिर बराबर पोस्टिंग, जितने ही परचेस रिकॉर्ड हुए बराबर क्रेडिटर्स में पोस्टिंग हुई है ना, पोस्टिंग्स बेसिक पहले तो चीज़ें रिकॉर्ड हुई है ना, रिकॉर्ड होने के बाद प्रॉपर पोस्टिंग हुई है ना। फिर आप देखिए बॉट लेजर बनता है, bought ledger is nothing but creditors ledger, bought ledger is nothing but creditors ledger. Creditors ledger देखिए, क्रेडिटर्स लेजर आपका लेजर और जनरल लेजर में ट्रेड पेबल अकाउंट होता है। मैंने आप लोगों को आ, ये मैं आपको बता दूं, आप लोग पढ़ते भी हैं सेल्फ बैलेंसिंग लेजर में, शायद मैंने आपको इसके, मैंने आपको इसके बारे में बताया भी था, लेकिन फिर से बता दूं, आपका जनरल लेजर होता है, जनरल लेजर के अंदर आप क्या करते हो, स्प्लिट करते हो, एक ही लेजर में मल्टीपल लोग अकाउंटिंग नहीं कर सकते, इसलिए स्प्लिट करते हो। डेटर्स को अलग से डेटर्स लेजर में डाल देते हो, क्रेडिटर्स को अलग से क्रेडिटर्स लेजर में डाल सकते हो, इसी को बॉट लेजर भी बोलते हैं, ठीक है, जो खरीदी हमने गुड्स की उसके लिए है। तो जनरल लेजर अपने आप में टैली नहीं होगा क्योंकि उसमें डेटर्स की कमी है, डेटर्स मिसिंग है, क्रेडिटर्स की कमी है। ये कमी को पूरा करने के लिए बनता है डीएलए और सीएलए। डेटर लेजर एडजस्टमेंट बनता है और क्रेडिटर लेजर एडजस्टमेंट बनता है। इसी को टोटल डेटर्स और टोटल टोटल डेटर्स और टोटल क्रेडिटर्स इसको बोला जाता है, यहाँ पे अकाउंट बनता है। यहाँ पे ये जो अकाउंट्स है इसकी मंथली या क्वार्टरली बेसिस में इसकी अकाउंटिंग होती है। मंथली बेस में एक साथ total date, total credit sales को डेबिट मार देंगे, टोटल रिसीट्स को क्रेडिट कर देंगे, टोटल डिस्काउंट को क्रेडिट कर देंगे, टोटल बैड डेट्स को क्रेडिट कर देंगे। वैसे ही क्रेडिटर्स में क्यों बनाते हैं ये? अब जनरल लेजर टैली होगा, अब जनरल लेजर टैली होगा, इससे हमको समझ में आएगा कि जनरल लेजर जो है वो एक्यूरेट है कि नहीं। इसीलिए इन अकाउंट्स को कंट्रोल अकाउंट्स भी बोला जाता है। इसीलिए जो अकाउंट्स होते हैं इनको कंट्रोल अकाउंट्स भी बोला जाता है। क्यों कंट्रोल अकाउंट्स? क्योंकि इससे समझ में आता है कि जनरल लेजर एक्यूरेट है क्या, ये आपस में मैच होने चाहिए। इससे समझ में आता है कि हमारे जो, हमारे जो डेटर्स लेजर और क्रेडिटर्स लेजर वो भी एक्यूरेट है कि नहीं, वो भी एक्यूरेट है कि नहीं। तो ये भी मैच करके देखना पड़ता है कि आपके जो क्रेडिटर्स लेजर है उसका बैलेंस और जनरल लेजर में जो ट्रेड पेएबल अकाउंट, आपका टोटल क्रेडिटर्स अकाउंट है, क्रेडिटर लेजर एडजस्टमेंट है या ट्रेड पेएबल अकाउंट है, मैच हो रहे हैं। तो कंप्लीटनेस के लिए कट ऑफ प्रोसीजर्स बराबर है, एंट्रीज हुई है, पोस्टिंग हुई है, आपके लेजर के जनरल लेजर के बैलेंस, जनरल लेजर का ट्रेड पेएबल बैलेंस और जो क्रेडिटर्स लेजर है वो मैच हो रहे हैं। वैल्यूएशन, कोई लॉन्ग आउटस्टैंडिंग बैलेंसेस है क्या, लंबे समय से पे नहीं हुआ, कोई डिस्प्यूट चल रहा है क्या उनके साथ, कोई डिस्प्यूट चल रहा है, वो लोग ज़्यादा पैसे मांग रहे हैं, क्या हमको प्रोविजन बनानी, कोई इंटरेस्ट का प्रोविजन बनाने की ज़रूरत है क्या, या फिर करेक्ट लॉन्ग आउटस्टैंडिंग आइटम की कहानी क्या हो देखनी पड़ेगी, या फिर पैसे कम पे करने पड़ेंगे, कुछ balance write back, creditors write back करने की ज़रूरत है क्या। राइट्स एंड ऑब्लिगेशन के लिए कोई खास नहीं है। हाँ, क्रेडिटर को डिस्क्लोज करना पड़ता है नोट्स टू अकाउंट्स में, और नोट्स टू अकाउंट्स में डिस्क्लोज करना पड़ता है, खासकर मीडियम स्मॉल एंटरप्राइजेस को कुछ अलग से पेबल है वो अलग से बताना पड़ता है। तो existence, completeness, valuation, rights and obligation के हिसाब से आप करिए। एडवांस टू सप्लायर, अगर हम बात करते हैं एडवांस टू सप्लायर, देखिए।
एडवांसेस, एडवांसेस टू सप्लायर की अगर हम लोग बात करते हैं तो वापस एग्जिस्टेंस, हमने सप्लायर को एडवांस पे किया है। अगर आपको एग्जिस्टेंस चेक करना है, अगर आपको एग्जिस्टेंस चेक करना है तो डायरेक्ट कंफर्मेशन लीजिए। Direct confirmation, advance to supplier is asset. Supplier बोल रहा है हाँ इन्होंने हमको एडवांस दिया है, चलिए मतलब एग्जिस्ट करता है, रियल है, ये रियल चीज़ है। ये भी चेक करना चाहिए, यूजुअली देते हैं क्या ऐसा एग्जिस्टेंस, यूजुअली ऐसे एडवांसेस देते हैं क्या इंडस्ट्री में? अगर देते मतलब रियल है, असली है, डायरेक्ट कंफर्मेशन मिल रहा है मतलब असली है। कंप्लीटनेस, आप शेड्यूल ऑफ एडवांस, कितने लोगों को एडवांस दिया उसकी लिस्ट निकलवाइए, उसकी लिस्ट निकलवाइए। खासकर क्रेडिटर्स लेजर, क्रेडिटर्स लेजर से जितने भी क्रेडिटर्स लेजर, जितने भी क्रेडिटर्स का डेबिट बैलेंस है वो लिस्ट निकलवाइए। That is advance to supplier, वो देखिए मैच हो रहा है क्या आपके, मैच हो रहा है क्या आपके बैलेंस शीट के टोटल से। वैल्यूएशन देखिए, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है क्या, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग लंबे समय से अगर कोई हमको पैसा नहीं मिला ऐसा कुछ है क्या? लंबे समय से एडवांस है भैया, गुड्स और सर्विसेज मिल जाने चाहिए थे, या तो पैसे मिल जाने चाहिए थे। अगर लंबे समय से आउटस्टैंडिंग क्यों है तो पैसे मिल जाने चाहिए थे, या तो पैसे मिल जाए, करेक्ट, या फिर गुड्स मिल जाए, दोनों में से एक होना चाहिए था। लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है कि देखिए, फिर पॉसिबिलिटी, क्या पॉसिबिलिटी है गुड्स मिलने के वो देखिए, इसको ध्यान रख के फिर प्रोविजनिंग करिए। लॉन्ग आउटस्टैंड, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है वो देखिए, क्या पॉसिबिलिटी है मिलने की वो देखिए, फिर उसके हिसाब से प्रोविजनिंग करवाइए कि भैया पैसे नहीं मिलेंगे, ये पैसे वापस नहीं मिलेंगे, गुड्स नहीं मिलेंगे, तो फिर आपको प्रोविजनिंग करवानी पड़ेगी। राइट्स एंड ऑब्लिगेशन को लेकर कोई खास बात नहीं है, प्रेजेंटेशन में एसेट साइड में आपको बताना पड़ेगा शेड्यूल 3 में, दैट्स इट। तो एडवांस टू सप्लायर, एग्जिस्टेंस के बारे में बात की, कंप्लीटनेस के बारे में बात की, वैल्यूएशन के बारे में बात की, राइट्स एंड ऑब्लिगेशन कुछ खास नहीं। देखिए जहाँ पर स्पेसिफिक पॉइंट नहीं है, अब आपके मन से भी लिख सकते हैं, भाई अग्रीमेंट्स है, अग्रीमेंट्स में दिख रहा है, करेक्ट, हमारे पास में राइट टू अग्रीमेंट की बात आप कर सकते हैं राइट्स एंड ऑब्लिगेशन में। How would you vouch and verify borrowings from bank? Bank से पैसे वसूल किए, बैंक से लोन लिया है हम लोगों ने, और वर्क इन प्रोग्रेस।
चलिए, हमारा, हमने दस मिनट का ब्रेक लिया था, करेक्ट। अब रेगुलर ब्रेक का हमारा समय हो गया, रेगुलर ब्रेक का समय हो गया है, रेगुलर ब्रेक हम लोग ले लेते हैं। लेट्स टेक रेगुलर ब्रेक, क्योंकि हम पहले एक ब्रेक ले चुके हैं तो हम लोग ये ब्रेक, अ, थोड़ा छोटा रखेंगे, विल कीप इट, अ, स्मॉल। हम लोग जनरली 8:45 टू 9:15 का ब्रेक लेते हैं। लेट्स सी, इस बार आज हम लोग, अ, ब्रेक रख लेंगे। एक काम करते हैं, ये, अ, 8:55 से ब्रेक ले लेंगे, करेक्ट। 10 मिनट ले लिया ना पहले ब्रेक 5, तो उतना कॉम्पनसेट भी कर लेंगे। नाउ देख लेते पहले इसको। बोरोइंग्स फ्रॉम बैंक, एग्जिस्टेंस, पहले तो एग्जिस्टेंस के लिए आप देखिए, आपके मन में आ रहा होगा कंफर्मेशन, बिल्कुल ठीक चलेगा। आपके मन में, अ, कंफर्मेशन आ रहा होगा, बिल्कुल लीजिए। बैंक स्टेटमेंट, बैंक से स्टेटमेंट्स आते हैं वो लीजिए। और बोरोइंग्स में जितने डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, पहले बोरोइंग में जितने डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, करेक्ट, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ऑथराइजेशन होगा, बोर्ड ऑफ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ऑथराइजेशन होगा, ठीक है। देखिए कभी-कभी एक ही डॉक्यूमेंट अलग-अलग असर्शन के लिए भी एविडेंस देते हैं, तो आप लिख सकते हैं ना भाई अग्रीमेंट, आप देखिए उसका अग्रीमेंट नज़र आ रहा है क्या, पहले ऑथराइजेशन दिख रहा है क्या, ऑथराइजेशन के बाद में अग्रीमेंट बनता है, अग्रीमेंट नज़र आ रहा है क्या, ये भी आपको एग्जिस्टेंस के सबूत देते हैं। ऑथराइजेशन नज़र आ रहा है मतलब ये सही में लोन रियल, बोरोइंग रियल है। उसके बाद, अ, अग्रीमेंट बना है मतलब ये रियल है। बैंक स्टेटमेंट में दिख रहा है मतलब ये रियल है। कंफर्मेशन है मतलब ये रियल है। कंप्लीटनेस, कोई स्पेसिफिक पॉइंट नहीं, शेड्यूल ले लीजिए पूरा। और बोरोइंग्स मैच हो रही क्या, वैल्यूएशन, अगर फॉरेन करेंसी बोरोइंग्स है तो बराबर उसको वैल्यू किया है ना क्लोजिंग रेट पे। राइट्स ऑब्लिगेशन, सही में ऑब्लिगेशन, अग्रीमेंट देखिए, अग्रीमेंट पढ़ के समझेगा, अग्रीमेंट पढ़कर समझेगा कि बैंक हमारे कितना, कितनी बोरोइंग्स है हमारे सर पे, कितनी बोरोइंग्स है, क्या-क्या ऑब्लिगेशंस है, कब कब इंस्टॉलमेंट्स पे करने हैं, कितना इंटरेस्ट पे करना है, क्या रिक्वायरमेंट्स है। अगर दिख रहा है मतलब सही में हमारे ऊपर, सही हमारे ऊपर हमारा लोन है, ये हमारे ऊपर ऑब्लिगेशन है।
प्रेजेंटेशन डिस्क्लोजर, बोरिंग्स बताइए, नोट्स टू अकाउंट, ठीक है। अदर्स में क्यों लिया था ये लोन ये चेक करिए, क्यों लिया गया था ये loan, why this loan was taken, ये लोन क्यों लिया गया था, पर्पस अदर्स में कभी, और स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट। कंपनीज एक्ट लगता है ना जी, आप ऐसे ही कितनी भी बोरोइंग्स नहीं ले सकते। पहले तो पर्पस देखिए, पर्पस क्यों लिया था और पर्पस के लिए यूज़ किया क्या बराबर, ये देखना चाहिए। इसे समझ में आता है कि जेन्युइन बराबर पर्पस क्या था, यूजुअल लोन है, नॉर्मल लोन है, कोई गड़बड़ तो नहीं, एंड यूज़ किया क्या, और statutory requirements, statutory requirements, loan लेते, लोन लेते तो स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट होती है, आप कितना लोन ले सकते हो उसकी भी लिमिट होती है। वो लिमिट मतलब एक पर्टिकुलर अमाउंट के ऊपर, जैसे कंपनीज एक्ट में शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स के ऊपर अगर आप लोन लेना चाहते हो तो आपको शेयर होल्डर्स का अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो वो अप्रूवल लिया क्या, रिक्वायरमेंट फुलफिल की क्या, वो अदर्स में डाला है हमने। Now work in progress, work in progress में ये लोग वैल्यूएशन की बहुत बात करते हैं डब्ल्यू आई पी में, तो वैल्यूएशन की बहुत ज़्यादा बात करते हैं, तो हमने उसी से जोड़ा है उसको। देखिए तो ये एक्सेप्शन है, तो आपको ध्यान होना चाहिए भाई वर्क इन प्रोग्रेस में वैल्यूएशन की बड़ी बात करते हैं, they are talking a lot about valuation only. तो पहले obtain cost sheet, obtain cost sheet आपका एक पॉइंट बन जाए। फिर that cost sheet should be duly attested, मतलब जो, जो इंजीनियर्स होंगे, अ, इंजीनियर्स होंगे उन्होंने उसको अटेस्ट करना चाहिए, it should be duly attested by works manager, जो काम करवाता है उसने उसको अटेस्ट करना चाहिए, ठीक है। फिर ऑडिटर ने उसको वेरीफाई करना चाहिए, उसमें वेरीफाई करना चाहिए क्वांटिटी, कॉस्ट, वे, उसमें सब चीज़ें, सारे कंपोनेंट्स बराबर आए ना, उसमें मटेरियल, लेबर, ओवरहेड वो बराबर आए ना। अब ये कितने आएँगे डिपेंड करता है stage of completion, stage of completion बराबर है ना, extremely important. Stage of completion से डब्ल्यू आई पी की कॉस्ट, उसका वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा बदल जाएगा। तो पहले डब्ल्यू आई पी में बताइए, डब्ल्यू आई पी का वैल्यूएशन सबसे ट्रिकी पार्ट है, वैल्यूएशन चेक करना होगा। वैल्यूएशन चेक करने के लिए कॉस्ट शीट लेनी होगी, कॉस्ट शीट अटेस्टेड होनी चाहिए, वर्क्स मैनेजर जो मैनेजर है उसने अटेस्ट करना चाहिए, वेरीफाई करिए उसमें सारे कंपोनेंट्स हैं ना, कंपोनेंट्स की वैल्यू कितनी होगी वो डिपेंड करता है स्टेज ऑफ कंप्लीशन पे। स्टेज ऑफ कंप्लीशन बराबर तय, आप तक देखिए बराबर चेक करिए किस बेसिस पे स्टेज ऑफ कंप्लीशन लिया है, बराबर है ना स्टेज ऑफ कंप्लीशन।
फिर अलोकेशन ऑफ ओवरहेड, ओवरहेड्स बहुत ज़रूरी है। ओवरहेड्स भूल जाते हैं या फिर उसकी कैलकुलेशन में गलती होती है, और आप तो कॉस्टिंग के चैंपियन, आप जानते ही ओवरहेड का, ओवरहेड कितना इंटरेस्टिंग होता है। अलोकेशन ऑफ ओवरहेड की जो प्रोडक्शन ओवरहेड है, फैक्ट्री ओवरहेड है, बराबर उसके ऊपर अलोकेट किए हैं ना, करने चाहिए उसके ऊपर। इसको आप पिछले सालों से कंपेयर करिए, वैल्यू के वापस चेक करने, पिछले साल से कंपेयर करिए, वैल्यू सही नजर आई। आप इसको स्टैंडर्ड कॉस्ट, आप स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, स्टैंडर्ड कॉस्ट इतने डब्ल्यू आई पी के लिए कितनी होनी चाहिए उससे कंपेयर करिए कि कुछ अनयूजुअल तो नहीं है। कंपनी के लोग क्या करते हैं, कभी-कभी डब्ल्यू आई पी को बढ़ा देते हैं ताकि क्लोजिंग स्टॉक बढ़ जाए और प्रॉफिट बढ़ जाए। तो उसको कंपेयर करिए, पिछले साल से कंपेयर करिए, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग से कंपेयर करिए। कॉस्ट शीट से बात हुई, कॉस्ट शीट से बात हुई, कॉस्ट शीट उसका, उसका वेरिफिकेशन, उसमें स्टेज ऑफ कंप्लीशन कनेक्टेड है। फिर overheads, comparisons, expert, technical expert की ज़रूरत है तो उसको टेक्निकल एक्सपर्ट की रिपोर्ट लीजिए, उसको पढ़िए, उसको इवैल्यूएट करिए, बराबर है क्या। डिस्क्लोजर, जो गुड्स कंप्लीट हो गए, जो गुड्स कंप्लीट हो गए वो फिनिश गुड्स में चले जाने चाहिए, जो कंप्लीट नहीं हुए वो बराबर as a W I P दिखने चाहिए। इन्वेंट्री में as a W I P, inventory में as a W I P उनको हम लोगों ने बनाना चाहिए। चलिए, एएस के क्वेश्चंस काफ़ी डाले हुए हैं, एएस के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा डाले हुए हैं यहाँ पे। देखिए एएस के क्वेश्चंस हम इम्पेयरमेंट डाला हुआ है, इम्पेयरमेंट के बारे में मैं आप लोगों को बता दूँ। इम्पेयरमेंट, अ, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, फिर भी याद दिला दूँ मैं आप लोगों को। मशीन खरीदी हम लोगों ने 50 करोड़ में, 10 साल उसकी यूजफुल लाइफ है। 5-5 करोड़ हम लोगों को हर साल, सपोज रेसिडुअल वैल्यू 0 है, 5-5 करोड़ हर साल डेप्रिशिएट करना पड़ेगा। हमने 2 साल उसको 5-5 करोड़, 10 करोड़ हम लोगों ने उसको डेप्रिशिएट हम लोगों ने कर दिया, हमने उसको डेप्रिशिएट कर दिया है। अब हमने उसको डेप्रिशिएट कर दिया है 10 करोड़ रुपए।
चालीस करोड़ बाकी है, चालीस करोड़ बाकी है, मशीन और आठ साल, फैक्ट्री आठ साल बराबर चलने वाली है, लेकिन प्रोडक्ट बैन हो गया, प्रोडक्ट बैन हो गया है, किसी भी रीजन से हमको दिख रहा है कि हम और प्रोडक्शन नहीं कर पाएँगे, प्रोडक्ट बैन हो गया है, मशीन बराबर चलेगी लेकिन प्रोडक्ट बैन हो गया, प्रोडक्शन कर ही नहीं पाएँगे, तो कैसे वसूल करेंगे पैसा, कैसे कमाएँगे? अब यार बैलेंस शीट में तो दिख रहा है चालीस करोड़, लेकिन चालीस करोड़ का तो बेनिफिट मिलने ही नहीं वाला, इतना बेनिफिट तो मिलेगा ही नहीं, इससे इतना बेनिफिट तो हमको मिलने ही नहीं वाला, तो उसको और राइट ऑफ करना पड़ता है, उसकी रिकवरेबल वैल्यू निकालते हैं। रिकवरेबल वैल्यू कि भाई अगर इसको कोई और बिजनेस में यूज़ करेंगे तो कितना पैसा मिलेगा, या बेचेंगे तो कितना पैसा मिलेगा, विच इज़ हायर लिया जाता है, रिकवरेबल वैल्यू निकलती है। और हमने देखा कि रिकवरेबल वैल्यू सिर्फ पाँच करोड़ है, तो चालीस करोड़ से और राइट ऑफ करना पड़ेगा, उसको इम्पेयरमेंट बोलते हैं। इम्पेयरमेंट मतलब होता है डिस्ट्रक्शन वैल्यू। कभी कभी even after charging proper depreciation, proper depreciation charge करने के बाद में भी हमको ऐसा दिखता है कि जितनी वैल्यू दिख रही है वो हम रिकवर नहीं कर पाएँगे, तो एसेट को और राइट ऑफ करना पड़ता है, रिकवरेबल वैल्यू पे लाना पड़ता है, उसको हम इम्पेयरमेंट बोलते हैं। That is, that is called as impairment. ठीक है, ऐसे भी हम लोग एक्सपर्ट का काम कैसे इवेल्युएट करना हमें देख चुके हैं ऐसे फाइव हंड्रेड में। Goods lying with third party भी हम लोग देख चुके हैं। फिजिकल वेरिफिकेशन ये भी इन्वेंट्री का हम पढ़ चुके हैं इसको एस ए फाइव जीरो वन में, पाँच सौ एक में हम लोग पढ़ चुके हैं। ए एस और एस ए के क्वेश्चंस, ए एस के काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं। ए एस देखिए ज़्यादा चीज़ें नहीं बाकी है, एक काम करते हैं हम ख़त्म ही कर लेते हैं। Let's finish it off. How will you vouch verify lease hold property? Lease hold property है, लेट्स सी। सबसे पहले तो ये लीज होल्ड प्रॉपर्टी लीज होल्ड प्रॉपर्टी है, हमारे एसेट साइड में दिख रहा है लीज होल्ड प्रॉपर्टी, तो फिजिकल वेरिफिकेशन उन्होंने लिखा नहीं है लेकिन हम तो उसको लिख सकते हैं एग्जिस्टेंस के लिए। ऐसी लीज होल्ड प्रॉपर्टी कोई एग्जिस्ट करती है, हम उसको हमारे बिजनेस के लिए यूज़ कर रहे हैं, बिजनेस के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो लीज होल्ड प्रॉपर्टी आप लोगों ने फिजिकल वेरिफिकेशन करके देखना चाहिए। उसके बाद में कंप्लीटनेस पे भी कोई पॉइंट नहीं है, कंप्लीटनेस पे कोई पॉइंट नहीं है। आप उसकी जो भी लिस्ट शेड्यूल होगा उसको बैलेंस शीट से मैच कर सकते हैं, सब कुछ कवर हो रहा है। वैल्यूएशन की बात करते हैं, टॉक अबाउट वैल्यूएशन। वैल्यूएशन की बात करते हैं, ensure that outlay and legal expenses incurred to acquire lease property have been capitalised. आप ध्यान से देखिए कितना पैसा लगा एसेट को लीज पे लेने के लिए, कितना कॉस्ट लगा, कितना लीगल एक्सपेंस लगा, वो पूरा का पूरा कैपिटलाइज होना चाहिए, पूरा का पूरा कैपिटलाइज होना चाहिए, पूरा का पूरा लीज होल्ड जो प्रॉपर्टी उसमें डेबिट होना चाहिए। और फिर लीज पीरियड जितने सालों का है, ओवर पचास साल का है, पचास साल का है, तीस साल, तीस साल, पचास साल का है, तो उसके हिसाब से उसको रेगुलरली उसको हमको डेप्रिशिएट करना पड़ेगा, लीज होल्ड प्रॉपर्टी को डेप्रिशिएट करना पड़ेगा। लीज पीरियड जैसे जैसे खत्म होता जाएगा वैसे वैसे उसको हम डेप्रिशिएट करते चले जाएँगे। तो वैल्यूएशन की एग्जिस्टेंस के लिए फिजिकल वेरिफिकेशन कर लिया, कंप्लीटनेस के लिए शेड्यूल्स मैच कर लिए, वैल्यूएशन हो गया। राइट्स, लीज होल्ड अग्रीमेंट लीजिए, लीज होल्ड अग्रीमेंट लीजिए, that will be very very, lease hold agreement लीजिए, उसमें पूरे अग्रीमेंट को ध्यान से पढ़िए, प्रॉपर्टी का डिस्क्रिप्शन होना चाहिए, पार्टीज का नाम लिखा होना चाहिए, किसने किसने लीज पर लिया क्लियरली, और it should be a registered instrument कि हाँ हमारे पास इसका राइट है। रजिस्टर्ड मतलब प्रॉपरली साइंड है, प्रॉपरली स्टैम्प्ड है, अथॉरिटीज़ के पास में रजिस्टर्ड है।
अथॉरिटीज़ भी मानते हैं कि भाई हाँ इनके, इनकी, इनकी ये प्रॉपर्टी है लीज पे इनके पास में है। अग्रीमेंट्स, अग्रीमेंट्स और पूरे डॉक्यूमेंट्स नज़र आने चाहिए। राइट्स, कंडीशन क्या है, कोई लीज की कंडीशन है क्या कि इसको पर्टिकुलर पर्पस के लिए यूज़ नहीं करना, पर्टिकुलर पर्पस के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए, वो देख लीजिए अगर ऐसा कुछ है तो। अगर ऐसा कुछ है, अगर कंडीशन तोड़ी तो नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्टिव कंडीशन तोड़ी तो नहीं है, अगर क्योंकि रिस्ट्रिक्टिव कंडीशन तोड़ दी तो लीज कैंसिल हो सकती है, लीज कैंसिल हो सकती है, कंपनी के हाथ से राइट्स जा सकते हैं। इसलिए देखना चाहिए कि प्रॉपर जो कंडीशंस थी, जो पर्पस के लिए बोला गया था, उस पर्पस के लिए यूज़ किया गया है क्या। तो rights and obligations, agreements, rights and obligations. Subletting, subletting का राइट है क्या? सबलेटिंग का राइट है क्या भाई? सबलेटिंग का राइट है क्या? और, अ, अगर सबलेटिंग की है तो बराबर कंडीशंस के हिसाब से है क्या? क्योंकि अगर नहीं था अलाउड तो कहीं लीज कैंसिल ना हो जाए। तो अग्रीमेंट्स देखिए बराबर है, है, कंडीशन फुलफिल हो रही है, सबलेटिंग के राइट्स थे क्या, वो भी फुलफिल हो रहा है क्या? अदर्स प्रोविजन, अगर हमने कोई प्रॉपर्टी बिल्डिंग लीज पे ली है तो ये भी देखना पड़ता है अदर्स में कभी हमको प्रोविजन, डिलैपिडेशन, तो डिलैपिडेशन क्या होता है? प्रॉपर्टी को, प्रॉपर्टी को कोई अगर प्रॉपर्टी का अगर कोई वियर एंड टीयर हुआ है, कोई वियर एंड टीयर हुआ है, कोई डैमेज हुआ है, तो क्या अग्रीमेंट में लिखा है उसकी जिम्मेदारी पूरी हमारे ऊपर आएगी? अगर हमारे ऊपर आएगी तो हम लोगों को ये जब हमको लीज प्रॉपर्टी हम वापस करेंगे तो उसको उसकी मरम्मत करके, उसको रिपेयर करके, ठीक करके देना होगा। जो भी नुकसान हुआ है वो पूरा ठीक करके देना होगा। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो हमको उसका प्रोविजन बनाना पड़ेगा। डिलैपिडेशन मतलब ही वियर एंड टीयर होना, प्रॉपर्टी की, प्रॉपर्टी के, अ, वियर एंड टीयर होना, उसमें प्रॉब्लम होना, उसी को हम डिलैपिडेशन बोलते हैं। डिलैपिडेशन बोलते हैं। तो डिलैपिडेशन अगर है ऐसा, करेक्ट, तो वो हम लोग डिलैपिडेशन अगर है तो वो देखना पड़ेगा, उसका प्रोविजन बनाना पड़ेगा। तो एग्जिस्टेंस की बात हो गई, कंप्लीटनेस की बात हो गई, राइट्स एंड ऑब्लिगेशन बहुत ज़्यादा बातें थी, तीन तीन पॉइंट्स थे उसके, वैल्यूएशन की बात हो गई, और आखिरी में अदर्स में प्रोविजन बनाना पड़ता है for arise under the dilapidation clause on expiry of the lease.
Now next is our credit sale. Credit sale check करना आसान है। क्रेडिट सेल है, रैंडमली सिलेक्ट करिए, सेल आपने सिलेक्ट किया, ये जो गुड्स है ये कंपनी नॉर्मली नॉर्मल गुड्स है, नॉर्मली यही गुड्स में डील करती है, गुड्स और सर्विसेज में डील करती है, चेक करिए वही गुड्स है ना, अनयूजुअल नहीं है, कुछ अलग तो नहीं है, करेक्ट। पहले नॉर्मल है, नेचर वो देख लीजिए बराबर, ओके डन। ऑथराइज था ना, पहले गुड्स बराबर है, ठीक है। अब ट्रांजैक्शन की शुरुआत कैसे होती है? ऑथराइजेशन होता है। ऑथराइजेशन था ना, सीनियर्स का ऑथराइजेशन, क्रेडिट सेल करना है, किसी को भी क्रेडिट सेल नहीं कर सकते। क्रेडिट सेल कर दिया, पैसे डूब गए तो क्या करेंगे? तो प्रॉपर अथॉरिटीज होती है, मैनेजर्स होते हैं जिनके पास पावर्स होते हैं, उन्होंने किया है ना। That sale has been authorized by responsible official in token thereof he has initialed. Proper credit sale proper authorized है, लोगों की सिग्नेचर है, और अगर इनवॉइस में कुछ चेंज हुआ है तो उसमें भी सिग्नेचर्स है, इनिशियल्स है, वो देखिए। बहुत आसान, नॉर्मल गुड्स है, ठीक है, ऑथराइज्ड है, ठीक है। फिर sale price, sales department, sales, फिर sales price, sales price quantity बराबर है, ठीक है। डिस्पैच, उसका डिस्पैच दिख रहा है बराबर, डिस्पैच की डेट कौन सी है, इसी साल का डिस्पैच है, डिस्पैच कब है, डिलीवरी कब है वो देखो, इसी साल का है। पॉइंट नंबर फोर, प्रॉपर अकाउंट में क्रिएट किया है ना, अलग-अलग प्रोडक्ट्स होंगे, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होंगे, सबके अलग-अलग सेल होंगे, तो प्रॉपर अकाउंट में क्रिएट किया है ना। और इस साल का अगले साल नहीं गया, अगले साल का इस साल नहीं आया, तो नॉर्मल गुड्स एंड फिर सबसे पहले उसका ऑथराइजेशन अप्रूवल्स बराबर है, गुड। सेल्स प्राइस क्वांटिटी बराबर है, गुड। डिस्पैच रिकॉर्ड्स दिख रहे हैं बराबर, ठीक है। अप्रोप्रिएट अकाउंट में अकाउंटिंग की है, सही पीरियड में गया है, तो क्रेडिट सेल मतलब बराबर है। Now bought ledger, bought ledger के बारे में बात करते हैं। Bought ledger is nothing but creditors ledger. Bought ledger is nothing but creditors ledger, उसको हम लोग बॉट लेजर बोलते हैं। और उसमें भी वो बोल रहे हैं डेबिट बैलेंस है, बॉट लेजर में भी डेबिट बैलेंस है। देखो आंसर को हमने कैसे किया है, पहले पहले तो आप बताइए बॉट लेजर का स्ट्रक्चर क्या होता है, क्रेडिट मतलब क्रेडिटर्स लेजर का स्ट्रक्चर क्या होता है। ओपनिंग बैलेंसेस आएंगे, ओपनिंग क्रेडिटर्स आएंगे, ओपनिंग बैलेंसेस, कुछ क्रेडिटर्स का क्रेडिट बैलेंस होगा, कुछ का डेबिट बैलेंस होगा। फिर, अ, उसमें परचेसेस, परचेसेस के क्रेडिट्स होते हैं, परचेस की पोस्टिंग होती है, purchase to creditors, purchase to creditors. फिर पेमेंट्स की एंट्री होती है, डिस्काउंट मिलते हैं उसकी एंट्री होती है, और क्लोजिंग बैलेंस निकलता है। तो कौन से बॉट लेजर का थोड़ा सा ज्ञान बांटिए। फिर रीजंस, डेबिट बैलेंस क्यों हो सकते हैं, डेबिट बैलेंस क्यों हो सकते हैं, उसके रीजंस बताइए। पहले तो अगर कस-, अगर हमने सप्लायर्स को एडवांस दिया है, सप्लायर्स को एडवांस दिया है तो उस वजह से डेबिट बैलेंस हो सकते हैं, करेक्ट। या फिर, या फिर हमने, या फिर हमने उनको गुड्स रिटर्न किए, सब डेबिट बैलेंस है। या फिर नेक्स्ट उनको गुड्स हमने रिटर्न किए, गुड्स जब खरीदे थे तो ठीक थे, हमने खरीद लिया था, पेमेंट कर दिया था, लेकिन अब गुड्स हम रिटर्न कर रहे हैं। अगर गुड्स रिटर्न कर रहे हैं तो फिर creditor account debit to purchase account credit, return की वजह से ऐसा हो सकता है। हमने पूरा पैसा मिलने के बाद में उसको कोई रिबेट अलाउंस दिया है, मतलब उसने बोला था यार गुड्स की क्वालिटी बराबर नहीं, गुड्स की क्वालिटी बराबर नहीं, तो हमने बोला चल ठीक है twenty percent of the invoice हम तेरे को रिबेट देते, अलाउंस देते, तो क्रेडिटर टू, लेकिन वो पैसे पूरे दे चुका था, तो उसकी वजह से उसका डेबिट बैलेंस है। आप समझिए ना, आप रीजन समझिए, आप रीजन समझिए। एडवांस पे किया, एडवांस पे किया वो रीजन हो सकता है, that can be the reason, या फिर that can be the reason, goods return किए वो रीजन हो सकता है, हमने उनको रिबेट कोई डिस्काउंट दिया बाद में, परचेस के बाद में, पूरा पेमेंट के बाद, तो फिर डेबिट बैलेंस हो सकता है। पहले आप स्ट्रक्चर समझाइए, रीजन समझाइए। फिर मिस्टेक्स भी हो सकती है। हमने लोन दिया था, गलती से लोन तो नहीं आ गया, गलती से हम लोगों ने सप्लायर को लोन दिया था, जरूरत थी उसको पैसों की, उसको लोन दिया था, गलती से लोन तो यहाँ पे कवर नहीं हो गए, ऐसी गलती तो नहीं हो गई, ठीक करना पड़ेगा उसको, ठीक करना पड़ेगा भाई।
कहीं पे परचेस तो डेबिट नहीं कर दिया गलती से? जो चीज़ परचेस अकाउंट डेबिट करना चाहिए था वो हमने यहाँ पे डेबिट तो नहीं कर दिया क्रेडिटर्स को? होती है सर, ऐसा हो सकती है गलती, लिखा होने गलती हो सकती है। तो पहले आप स्ट्रक्चर समझाइए, फिर आप बताइए डेबिट बैलेंस के जेन्युइन रीजंस क्या होते हैं, गलती क्या हो सकती है। लोन दिया था पार्टी को यार, गलती से उसको क्रेडिटर लेजर में, अरे अलग से उसको लोन दिखाना पड़ेगा, लोन अकाउंट में दिखाना पड़ेगा, उसके नाम से लोन अकाउंट बनाना पड़ेगा, जनरल लेजर में वहाँ डेबिट करना चाहिए था, गलती से क्रेडिटर में डेबिट कर दिया। ऐसा तो नहीं कि जो चीज़ परचेस को डेबिट करनी चाहिए थी पार्टी को क्रेडिट कर दी, पार्टी को डेबिट मार दी। मतलब सपोज कैश परचेस है, खासकर कैश परचेस है, परचेस, परचेस टू कैश होना चाहिए था, परचेस टू कैश होना चाहिए था, पार्टी टू कैश तो नहीं कर दिया। परचेस अकाउंट को डेबिट करना था तो पार्टी टू कैश तो नहीं कर दिया, गलती तो नहीं है। जो भी है, अगर डेबिट बैलेंस है तो अगर एडवांस है, सब्सिक्वेंटली मिल गए क्या गुड्स? अगर सही है, एडवांस दिया हुआ है उसको सामने वाले को, सब्सिक्वेंटली गुड्स मिल गए क्या, सब्सिक्वेंटली सेटलमेंट हो गया क्या, उसको गुड्स रिटर्न के पैसे दे दिए क्या, डिस्काउंट अलाउंस के पैसे दे दिए क्या, सब्सिक्वेंट हो गया, वो चेक करो। अगर ऐसा लगता है लंब-, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है, लंबे समय से आउटस्टैंडिंग है, पैसे मिलेंगे कि नहीं बतेंगे डाउटफुल है, ये लोग प्रॉपर एक्सप्लेनेशन नहीं दे पा रहे, तो प्रोविजन बनवाइए। और डायरेक्टर्स और ऑफिसर्स के लोन अगर है, डायरेक्टर्स और ऑफिसर्स के लोन्स है, कंपनीज एक्ट के हिसाब से प्रॉपर अप्रूवल्स होने चाहिए, ए एस एटीन शेड्यूल थ्री के हिसाब से प्रॉपर डिस्क्लोजर होने चाहिए, नोट्स टू अकाउंट्स में मैक्सिमम अमाउंट्स बताना चाहिए। तो अगर बॉट लेजर में डेबिट बैलेंस है, बॉट लेजर में अगर डेबिट बैलेंस है तो क्या करना, पहले स्ट्रक्चर की बात करिए, रीजंस की बात करिए, गलतियाँ क्या हो सकती है, सब्सिक्वेंटली चीज़ें बराबर हो, रिजॉल्व हो जा रही है, सेटल हो जा रही है, वो देखिए, प्रोविजंस और डायरेक्टर ऑफिसर के लोन के बारे में बात करिए। नाउ बात करते हैं bank. Let's talk about the bank. Cash at bank अगर है, कैश एट बैंक अगर है तो उसको हम लोग कैसे चेक करेंगे? कैश एट बैंक मतलब बैंक बैलेंस कैसे चेक करेंगे? आसान है।
बैंक बैलेंस सही है क्या ये अगर हमको देखना है तो bank reconciliation statement, bank balance अगर सही है तो देखिए यहाँ पे हमारा जो रूल होता है एग्जिस्टेंस, कंप्लीटनेस, कभी-कभी वो शॉर्टकट में नहीं बैठती चीज़ें, ज़बरदस्ती नहीं डालने का। एक ही शॉर्टकट हर जगह लगे ऐसा ज़रूरी नहीं है, नहीं बैठ रहा है यार वहाँ पे, इनके जो पॉइंट्स है नहीं बैठ रहे उसके अंदर। तो एक काम करो अलग से, फिर हमने पहले बैंक रिकन्सिलेशन के बारे में सोचो, बैलेंस एज पर बुक्स हुआ रहता होगा, फिर रिकन्साइलिंग आइटम्स, फिर balance as per passbook. Balance as per books पे कुछ नहीं, आप फिर भी बोल सकते हैं कि बैलेंस एज पर बुक्स जो है रिकन्सिलेशन में कैश बुक बैंक बुक के साथ में मैच हो रहा है क्या, वो देख लीजिए। रिकन्साइलिंग आइटम में क्या होता है, रिकन्साइलिंग आइटम में चेक्स इशूड होते हैं, रिकन्साइलिंग आइटम में चेक्स इशूड होते हैं, ठीक है। अगर चेक्स इशू किए हुए हैं, चेक्स इशू है बट नॉट येट पेड, या फिर चेक डिपॉजिट किए बट नॉट येट डिपॉजिट किए लेकिन अभी तक रियलाइज नहीं है, पैसे मिले नहीं है, या फिर अनरिकॉर्ड आइटम्स, बैंक में कुछ एक्सपेंसेस हुए बुक, अगर हम लोग अनरिकॉर्ड आइटम्स, बैंक में कुछ पेमेंट्स, बैंक ने इंटरेस्ट पे किया है हमने बुक नहीं किया है, बैंक चार्जेस है हमने बुक नहीं किया है, कुछ पेमेंट्स किए सप्लायर को हमने बुक नहीं किया, अनरिकॉर्डेड आइटम्स भी हो सकते हैं। तो बैंक रिकन्सिलेशन के बारे में बात करिए कि बेस्ट है बैंक रिकन्सिलेशन। फिर आप बैंक रिकन्सिलेशन चेक करने का तरीका है, बैंक रिकन्सिलेशन ऑब्टेन करना चाहिए, प्रॉपरली प्रिपेयर किया हुआ, किसने प्रिपेयर किया उसकी साइन, किसने अप्रूव किया उसकी साइन होनी चाहिए। बैंक रिकन्सिलेशन के बारे में बात की, opening bank balance as per books के बारे में बात की, रिकन्सिलिंग आइटम्स, सब्सिक्वेंटली चेक इशू है तो पेमेंट दिख रहा है क्या, डिपॉजिट तो रिसीट हो रही है क्या, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग तो नहीं है, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है तो क्या इसको रिवर्स करना चाहिए, चेक स्टेल तो नहीं हो गए, अगर चेक स्टेल हो गए, ठीक है, आप सबको पता है चेक स्टेल हो जाते हैं भैया, चेक इशू करने के बाद में प्रिस्क्राइब टाइम में अगर आप उसको डिपॉजिट ना करें, अगर आप उसको डिपॉजिट ना करें, रिकवर ना करें, तीन महीने का समय अगर उसमें आप नहीं करवा रहे भैया, तीन महीने के अंदर आप पेमेंट्स नहीं करवा रहे, तीन महीने के अंदर अगर चेक नहीं होता है तो वो स्टेल होता है, फिर उसके बाद में वो कुछ काम का नहीं है, वो चेक के बदले नया चेक लेना पड़ेगा। चेक स्टेल हो गया है क्या, अगर तो वो एंट्रीज रिवर्स करनी पड़ेगी। चेक डिपॉजिट की एंट्रीज या चेक इशूड की एंट्रीज को रिवर्स करना पड़ेगा। अनरिकॉर्ड आइटम्स को रिकॉर्ड किया गया ना, सब्सिक्वेंट एडजस्टमेंट दिख रहे हैं ना, स्टेल चेक्स को रिवर्स किया गया है ना, लॉन्ग आउटस्टैंडिंग है तो क्या करें अभी, इसका क्या रीज़न है, रिवर्स करने की ज़रूरत है क्या, अनरिकॉर्ड आइटम्स क्यों रिकॉर्ड नहीं किए, रिकॉर्ड करवाइए उसको। बैलेंस एज पर पासबुक, पासबुक से मैच करिए, बैंक से कंफर्मेशन ले सकते हैं उससे भी मैच करिए, बैंक स्टेटमेंट से मैच करिए। तो बैंक रिकन्सिलेशन के बारे में बात करें, देखो काफ़ी सारे पॉइंट बैंक रिकन्सिलेशन आपके दिमाग में आएगा ना, तो बैंक रिकन्सिलेशन की वही से आपके दिमाग में चीज़ें फिट बैठ जाएगी। लेकिन कुछ अदर्स भी है, बहुत सारे बैंक अकाउंट्स तो नहीं है। अगर large number of bank accounts है, मच मोर देन रिक्वायर्ड, जितनी ज़रूरत है उससे भी ज़्यादा है, तो कुछ, कुछ इसमें गड़बड़ हो सकती है। Why such large number of bank accounts are there? कोई अनऑथराइज पेमेंट्स तो नहीं हो रहे इसमें, अनऑथराइज पेमेंट्स तो नहीं हो रहे, बैंकिंग ट्रांजैक्शन में कुछ गड़बड़ तो नहीं हो, देखना पड़ेगा। कोई ब्लॉक्ड अमाउंट है क्या? कभी-कभी पैसा होता है लेकिन ब्लॉक्ड होता है, पैसा है हमारे पास में, हमारा बैंक अकाउंट है, हमारा बैंक अकाउंट है, उसमें पैसे दिए बट ब्लॉक्ड है, अग्रीमेंट के अंदर, लोन के अंदर ब्लॉक्ड है, पर्टिकुलर पर्पस के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं। कोई अकाउंट इनऑपरेटिव है क्या, लंबे समय से क्यों इनऑपरेटिव है, पैसे उसमें से रिकवर तो कर पाएंगे ना। एफडीज, एफडीज कितनी है, फिक्स डिपॉजिट्स कितने हैं, क्या नेचर है, उसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। डिस्क्लोजर में बताना पड़ेगा बैंक बैलेंसेस कितने हैं, कितने ब्लॉक्ड है, कितने ब्लॉक्ड है, करेक्ट एफडीज है, वो सब अलग-अलग आपको सेपरेटली बताना पड़ेगा। तो ये अदर्स में large number of bank accounts तो नहीं, ब्लॉक तो नहीं, इनऑपरेटिव तो नहीं, एफडीज एंड डिस्क्लोजर। शेड्यूल थ्री के हिसाब से, शेड्यूल थ्री के हिसाब से डिस्क्लोजर वो भी हमने कवर नहीं किया। डिस्क्लोजर बच आप ये अकाउंट्स में पढ़ते हो, जो चीज़ें अकाउंट्स में पढ़ते हो वो नहीं ली है। फिर क्या करते हैं, next is sale of investments. देखिए।
Sale of investments, sale of investments की बात करते हैं पहले तो ऑथराइजेशन, ट्रांजैक्शन हुआ है सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स तो authorise, board of directors, board of directors है या उनके नीचे अथॉरिटीज है, किसके पास राइट है इन्वेस्टमेंट्स को सेल करने का, board of directors, committees, authorities, proper, proper person ने, प्रॉपर पर्सन ने सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स को अप्रूव किया है ना, ऑथराइज किया है ना। फिर कैसे बेच रहे, मेथड क्या है भाई, मतलब इन्वेस्टमेंट्स बेचना है, किसी ब्रोकर के थ्रू जा रहे हैं, बैंक के थ्रू जा रहे हैं, ब्रोकर, आजकल तो ब्रोकर के थ्रू ही जाते हैं, बैंक का भी डिपार्टमेंट होता है जो ये करता है। ब्रोकर है, कौन सा ब्रोकर है, कौन से बैंक के थ्रू जा रहे हैं, क्या मेथड यूज़ किया है बेचने के लिए, ऑथराइजेशन ले लिया, ठीक है, बेचने के लिए मेथड क्या था। ब्रोकर जब बेचते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट नोट या brokers note, contract note, brokers note, उसमें सारे डिटेल्स होते हैं, क्या बेचा, कब बेचा, क्या क्वांटिटी, क्या रेट, क्या टैक्सेस, सब कुछ रहता है, वो ले लो। पहले ऑथराइज है क्या सेल वो देख लो, मेथड क्या है वो चेक कर लो, ब्रोकर्स नोट से चीज़ों को मैच कर लो। देखिए नीचे है ही ब्रोकर है तो ब्रोकर्स नोट से मैच कर लीजिए। फिर सेल की एंट्री बराबर बुक की ना, सेल की एंट्री बराबर बुक की है ना भैया, सेल प्रॉफिट लॉस बराबर निकालना, sale proceeds minus book value, sale proceeds minus book value अगर आप करोगे तो आपको प्रॉफिट लॉस मिलता है। प्रॉफिट लॉस बराबर निकाला, उसकी बराबर अकाउंटिंग की है, बराबर उसको अदर इनकम में बताया है। अगर पार्शियल सेल है, इन्वेस्टमेंट्स पूरे नहीं बेचे, कुछ ही इन्वेस्टमेंट्स बेचे, तो आपको sale proceeds minus book value, book value, अब बुक वैल्यू कितनी लेना, sale proceeds minus book value करना पड़ता है। Sale proceeds, sale proceeds minus book value करना पड़ता है। लेकिन जो बुक वैल्यू है कौन सा, आपको average cost method A S thirteen में अगर आप पार्शियल, सपोज आपने हज़ार इन्वेस्टमेंट्स आपने खरीदे थे, आप बेच रहे हो उसमें से चार सौ, तो आपको चार सौ की अलग से कॉस्ट निकालनी पड़ेगी। कॉस्ट कैसे निकालेंगे? Average cost method.
ए एस थर्टीन में सिर्फ एवरेज कॉस्ट मेथड ही अलाउड है, एवरेज कॉस्ट मेथड ही अलाउड है ए एस थर्टीन के अंदर। तो वह एवरेज कॉस्ट मेथड, ठीक है, वो आपको देखना पड़ेगा, बराबर है। ए एस थर्टीन जो भी सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स हुआ है उसका प्रॉपर जो भी सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट्स है, अब ए एस थर्टीन के डिस्क्लोजर, डायरेक्ट सेल का कोई डिस्क्लोजर नहीं होता, उन्होंने ए एस थर्टीन के डिस्क्लोजर लगा दिए भाई। उसकी जो सेल किया इन्वेस्टमेंट उसके इंटरेस्ट, डिविडेंड, रेंटल्स बराबर बताए थे। ग्रॉस वैल्यू, टीडीएस, टीडीएस कटता भी है तो ग्रॉस भी दिखता है भाई, जितना पैसा आया टीडीएस रिसीवेबल पैसा, cash bank account debit, TDS receivable debit to income. अब ये जो इन्होंने डिस्क्लोजर की बात की एकदम रेलेवेंट नहीं है, लेकिन ठीक है, इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर इंटरेस्ट इनकम बराबर प्रॉफिट लॉस आया क्या, वो बोल रहे बराबर बताया क्या, बता दो। ठीक है, पहले ऑथराइजेशन हुआ होगा, फिर मेथड होगा, फिर ब्रोकर्स नोट आया होगा, फिर प्रॉफिट लॉस निकला होगा, फिर पार्शियल सेल होगा एंड सो ऑन। फिर S A five, S A five zero five की बात है ये, ये भी हम S A five zero five में हम लोग देख चुके हैं। देखिए मैंने पहले ही बताया था ए एस और एस ए के क्वेश्चंस हम ए एस के तो आप अकाउंट्स और एस ए के हम लोग एस ए के अंदर देख चुके हैं। फिर एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है, इंडिकेटर्स, ऐसे कौन से इंडिकेटर्स है, ऐसे कौन से इंडिकेटर्स है जो हमको बताते हैं, ऐसे कौन से इंडिकेटर्स है जो हम लोगों को बताते हैं कि डेटर्स अनकलेक्टेबल होंगे, डाउटफुल होंगे, अनकलेक्टेबल होंगे, डाउटफुल होंगे। देखिए मैंने उसका शॉर्टकट बनाया, टसल्स, टसल होना मतलब थोड़ा प्रॉब्लम जाना, झगड़ा होना। Tussle with debtor of Bharat Petroleum, with debtor Bharat Petroleum हमारा डेटर है, उनसे पैसे लेने हैं, ठीक है। तो T is for terms of credit, terms of credit कौन, कौन सी चीज़ें इंडिकेट करती है कि कुछ प्रॉब्लम है, डेटर के साथ में प्रॉब्लम है, डेटर की रिकवरी में कुछ दिक्कत जा सकती है, डेटर की रिकवरी में कुछ problem, terms of credit ignored, हमारे जो डेटर्स है, हमारे जो डेटर्स है, अगर ऐसे कुछ डेटर्स है बार बार टर्म्स को तोड़ते, उनको बोला जाता है कि भैया तीस दिन के अंदर पेमेंट करो, तीस दिन के अंदर पेमेंट नहीं तोड़ते करते हैं, बार बार लेट पेमेंट करते हैं, कंपनी के रूल्स के अगेंस्ट जाते हैं, तो उसे लगता है कि कुछ प्रॉब्लम है, टर्म्स ऑफ क्रेडिट खत्म हो चुका है, प्रॉब्लम है, करेक्ट। अगर ऐसा कहीं से पता चलता है, अगर हमको कहीं से पता चलता है अनविलिंगनेस, इनएबिलिटी, अगर हमको कहीं से पता चलता है कि सामने वाले का, सामने वाले की फैक्ट्री बंद हो चुकी है, सामने वाले की फैक्ट्री बंद हो चुकी है, मतलब इनएबिलिटी, बंदा इंसॉल्वेंट हो चुका है, करेक्ट, फिर पैसे नहीं मिलेंगे। टर्म्स ऑफ क्रेडिट बार बार तोड़ रहा है, बहुत लेट हो गया है, फिर पैसे नहीं मिलेंगे, डर लग रहा है, इंसॉल्वेंट हो गया पता चल रहा है, ठीक है, या फिर उसने क्लियर कट बोल दिया है कहीं पे, नहीं देंगे पैसे भाई, will not give, unwillingness, हम नहीं करेंगे पे, हम आपके गुड से खुश नहीं थे, फिर दिक्कत है। फिर स्मॉल पेमेंट्स है भैया, पैसे मिल रहे लेकिन बहुत ही कम, करोड़ों में अमाउंट है, लेकिन करोड़ों में अमाउंट है और हजारों में पैसे मिल रहे हैं। ये भी दिखाता है कुछ तो दिक्कत है भैया, कुछ तो गड़बड़ है। करोड़ों में पैसे लेने और स्मॉल स्मॉल अमाउंट्स में पैसे मिले जा रहे हैं। स्टैग्नेशन, एकदम अकाउंट स्टैग्नेट हो गया है, कोई मूवमेंट ही नहीं है, कोई आप वो अकाउंट में कोई एंट्रीज ही नहीं दिख रहे जा, देख रहे ज़्यादा आप, ना पैसे पे कर रहे हैं, ना पै-, ना क्रेडिट सेल, अब क्रेडिट सेल भी नहीं हो रहा है, ना रिकवरी हो, नहीं हो रही है। ये दिखाता है, ये हमको बताता है, ये हमको बताता है, ये हमको दिखाता है भैया गड़बड़ है। It shows that something is wrong. अगर स्टैग्नेशन है, ठीक है, लंबे समय, मतलब उसमें जो एंट्रीज है, उसमें जो एंट्रीज है वो हो ही नहीं रही है, आपको सेल नहीं दिख रहा है, आपको रिकवर पैसे नहीं मिल रहे हैं, दिख रहे हैं, मतलब कुछ तो गड़बड़ है इन लोगों के बीच में, there is a problem. Litigation, भैया सीधा केस दिख रहा है आपको, अगर आपको केस दिख रहा है, केसेस नजर आ रहे हैं, लिटिगेशन, आर्बिट्रेशन, डिस्प्यूट दिख रहा है, अरे भैया डिस्प्यूट चल रहा है, लिटिगेशन चल रहा है, फिर तो पक्का प्रॉब्लम है रिकवरी में। एम्प्लॉयज को पैसे दिए हैं, एम्प्लॉयज से पैसे लेना है और एम्प्लॉयज तो छोड़कर भी चले गए, एम्प्लॉयज से पैसे लेने थे हमको, एम्प्लॉयज को गुड्स बेचे थे, उसके पैसे वसूल करने थे, तो छोड़ के भी चले गए। Tussles, E for employees, statute of limitation, time bar हो गया, तीन साल हो गए हमने पैसे नहीं मांगे थे, टाइम बार, टाइम बार हो गया तो वापस फिर डिसऑनर हो रहा है, चेक डिसऑनर हो रहा है। अगर चेक डिसऑनर हो रहा है फिर दिखाता है दिक्कत है भैया, बैलेंस कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग, बढ़ता ही जा रहा है, पैसे मिल रहे हैं लेकिन बैलेंस बढ़ता ही जा रहा है। अरे इतना बढ़ क्यों रहा है, कुछ तो गड़बड़ है, पैसे मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। पार्टली पेड इनवॉइसेस है, इससे समझ में आता है कुछ दिक्कत है इनके बीच में। इनवॉइसेस बराबर पे नहीं की मतलब डिस्प्यूट है इनवॉइस को लेकर, उसकी क्वालिटी क्वांटिटी जो भी है कुछ डिस्प्यूट चल रहा है। देखो tussles with debtor Bharat Petroleum, T for terms of credit ignore हो रहे हैं, बार बार ड्यू डेट के बाहर जा रहे हैं, दिक्कत है। अनविलिंग, अनविलिंगनेस एंड इनएबिलिटी, बोल दिया उसने पैसे नहीं दूंगा, इनएबिलिटी, फिर प्रॉब्लम। स्मॉल पेमेंट से बहुत छोटे छोटे हैं, मतलब रिकवरी में दिक्कत है। स्टैग्नेशन है, स्टैग्नेशन है, हेल्दी टर्नओवर नहीं है, फिर पता नहीं रिकवरी होगी कि नहीं। लिटिगेशन है, फिर प्रॉब्लम है। एम्प्लॉयज को बैलेंस है छोड़ के जा चुके हैं, फिर प्रॉब्लम है। लिमिटेशंस है, लिमिटेशंस है, टाइम बार हो गया है, फिर प्रॉब्लम है। डिसऑनर हो रहे चेक्स, फिर प्रॉब्लम है। बैलेंस बढ़ता ही चला जा रहा है, फिर प्रॉब्लम है। पार्टली पेड इनवॉइसेस है, फिर प्रॉब्लम है। ये सब इंडिकेटर्स है कि डेटर्स में दिक्कत है। ये बड़ा आंसर है, बच्चों को याद रखने में दिक्कत हो सकती है, तो ये शॉर्टकट आप लोगों को काम आएगा। नाउ फिर ए एस टेन है, ए एस टेन के क्वेश्चन है भाई। बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट इसको फ्लो में हम लोगों ने रखा है। आप इसको मतलब जो हमारा रेगुलर होता है, रेगुलर जो तरीका होता है, रेगुलर तरीके में नहीं रखा हुआ है उसको, इसको फ्लो में हमने लिया है। बैंक ओवरड्राफ्ट है तो पहले कंपनी के लोगों में ऑथराइजेशन, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ऑथराइज किया होगा, पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनर्स ने ऑथराइज किया, उनका ऑथराइजेशन, ऑथराइजेशन होगा, पहले ऑथराइजेशन चेक करिए। फिर सिक्योरिटी दी है क्या, चेक करिए। फिर ऑथराइजेशन मिल गया तो बैंक के पास गए होंगे, ओवरड्राफ्ट चाहिए, सिक्योरिटी माँगता है बैंक, क्लीन मतलब बिना सिक्योरिटी के मिला है कि प्लेज है कि हाइपोथिकेशन है, वो देखिए। अगर है तो रजिस्टर, अगर तो चार्ज क्रिएट किया क्या, चार्ज क्रिएट किया क्या, आरओसी के पास में रजिस्टर करवाया क्या, बैंक्स के पास में अगर गुड्स रखे तो बैंक से कंफर्म किया हाँ सही में एज ए सिक्योरिटी आपके पास में गुड्स है, सिक्योरिटी सही में आपके पास में सिक्योरिटी है, गुड्स है, ठीक है। तो देखो पहले ऑथराइजेशन हुआ होगा, फिर सिक्योरिटी दी होगी, सिक्योरिटी हो या नहीं है देख करो क्या क्या है सिक्योरिटी, चार्ज क्रिएट हुआ, ठीक है। फिर अग्रीमेंट बनता है, अग्रीमेंट बना है, अग्रीमेंट है, क्या टर्म्स है, क्या लिमिट है, टर्म्स एंड कंडीशन, कितने लिमिट है, कितना ओवरड्राफ्ट कर सकते हैं, कितना इंटरेस्ट वो लोग चार्ज करेंगे, कितना हमको हर महीने पे करना पड़ेगा, किस कैसे पेमेंट टर्म्स होंगे। पासबुक से फिर साल के एंड में पासबुक से बैलेंस मैच कर लीजिए। तो देखिए ये एसेट फिर भी हमने इसको फ्लो में रखा, ज़्यादा आसान है। पहले ऑथराइजेशन होना, फिर सिक्योरिटी ऑफर करना, फिर, फिर अग्रीमेंट्स, फिर अग्रीमेंट्स बनना, फिर पासबुक से चीज़ों का मैच होना। Pattern, dies, loose tools, interesting है ये, बच्चों को दिक्कत जाती है ये पर्टिकुलर आंसर में। पैटर्न, डाइज, लूज टूल्स होते हैं, इनके फीचर्स क्या है, क्या खास बात है इनकी, शॉर्ट यूजफुल लाइफ होती है, low unit cost, difficult to make separate account. बहुत सारे लार्ज नंबर में बहुत सारे loose tools, loose tools, uh, patterns, dyes, ये क्या होते हैं, मतलब कपड़े पे प्रिंटिंग करनी है तो उसका एक साचा होता है, एक साचा होता है जिससे प्रिंटिंग होती है। तो कंपनी में क्या खास बात है, शॉर्ट यूजफुल लाइफ होती है, दो तीन महीने, चार महीने, या फिर यूसेज इतने बार यूज़ कर सकते हैं आप, इसको पांच बार यूज़ कर सकते हैं, दस बार यूज़ कर सकते हैं, एंड सो ऑन। तो पैटर्न, टाइज, लूज टूल्स, इनके फीचर है, शॉर्ट यूजफुल लाइफ है, कुछ समय के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं, लो यूनिट कॉस्ट है, एक एक पर्टिकुलर पैटर्न या इसके लिए अलग-अलग, अलग-अलग अकाउंट बनाना पॉसिबल नहीं है। इसका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम, अगर कंपनी में लूज टूल्स वगैरह है, पहले उसका मतलब समझाइए, फीचर्स बताइए, फिर बताइए इंटरनल कंट्रोल सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए। चोरी होने के चांसेस है, मिसयूज होने के चांसेस है, स्ट्रांग इंटरनल कंट्रोल। गुड्स आएंगे तो उसके पूरे रिकॉर्ड्स रखिए, गुड्स आएंगे उसके पूरे रिकॉर्ड्स रखिए, जब जाते हैं ये तो उसके रिकॉर्ड, रिसीट, रिसीट मिले हमको, हमने जो पेमेंट किया उसका रिकॉर्ड रखिए आप।
करेक्ट। उसके पूरे रिकॉर्ड्स आपको रखने पड़े। मेमोरेंडम अकाउंट मेंटेन करिए। मेमोरेंडम अकाउंट, मेमोरेंडम मतलब बुक्स के बाहर एक अकाउंट, ओपनिंग लूज पैटर्न कितने थे, कितने खरीदे, कितने चोरी हुए, कितने भेजे, कितने क्लोजिंग बैलेंस है, रिकॉर्ड रखें मेमोरेंडम बुक्स के बाहर। तो लूज टूल्स का मतलब बताइए, उसके फीचर्स बताइए, सिस्टम स्ट्रांग होना चाहिए, सिस्टम के अंदर रिकॉर्ड रखना चाहिए, सिस्टम के अंदर मेमोरेंडम, बुक्स के बाहर अकाउंट रखिए, हिसाब किताब रखते रखिए। अकाउंटिंग कैसे करना है इसके अलग-अलग तरीके पॉसिबल है। अकाउंटिंग कैसे करना है, पहले परचेस मेथड हो सकता है, सीधा जितना भी पर, जितना भी हमने लूज टूल्स पैटर्न डाइस खरीदा, सीधा परचेस अकाउंट को debit, charge all purchase to production, सीधा परचेस अकाउंट को डेबिट मार दो, सीधा परचेस अकाउंट को डेबिट मार दो। ये एक तरीका हो सकता है, सीधा हम लोगों ने परचेस अकाउंट को डेबिट कर दिया। या फिर कंजम्पशन मेथड, मतलब क्या, एक एसेट अकाउंट बनाओ, उसमें आप उसको डेबिट करते रहो, ओपनिंग बैलेंस डेबिट, इस बार के परचेस डेबिट, उसको डेबिट करते रहो। एंड ऑफ द ईयर क्या करो, end of the year closing stock निकालो, देखो कितना है, वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक कितना है। फिर कंजम्पशन कंप्यूट करो, opening plus purchase minus closing, ठीक है। ट्रांसफर कर दो प्रोडक्शन अकाउंट में, production debit to asset account credit. मतलब आप, आप एक काम करिए, उस अकाउंट ओपनिंग डेबिट मारिए, परचेस डेबिट मारिए, क्लोजिंग स्टॉक पता लगाइए कितना है, कंजम्पशन कितना है, उतना कंजम्पशन प्रोडक्शन अकाउंट में ट्रांसफर कर दीजिए। पहला वाला तो बोला सीधा सीधा debit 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 मार दो। बोलता नहीं नहीं नहीं, नहीं, एसेट ट्रीट करो और साल के एंड में क्लोजिंग स्टॉक निकालो, कंजम्पशन निकालो, कंजम्पशन ट्रांसफर करो, ठीक है सब। और ये तो एक और ही वाहियात है, make asset account debit purchases of first year to it, carry it as closing stock, पहले साल के डेबिट मारो, purchase of subsequent years are debited to P and L, मतलब पहले साल का जो, पहले साल का जो, पहले साल का जो परचेस आपका है वो रखिए और सब्सिक्वेंटली वो आप रखिए स्टॉक में। देखिए वो बोलते हैं कि आप, वो बोलते हैं कि आपके पास में आप हर साल, हर साल पैटर्न डाई सब कुछ खरीदते रहते हो, तो आप एक काम करिए, ठीक है, कि आप जो भी परचेस करते हो, परचेस अकाउंट आपका जो भी परचेस अकाउंट उसको डेबिट करिए, उसको आप क्लोजिंग स्टॉक बना दीजिए, ठीक है। फिर अगले साल आप कुछ और खरीदते होंगे, हर साल आपको लगते रहते हैं, तो अगले साल के जो परचेस है पीएनएल में डेबिट करते जाइए। ये एक अजीब सी मेथड है।
देखिए, on the other hand some concerns may carry such assets at their book value at the end of the first year and charge off the cost of all purchase in subsequent year to production account on plea that they represent cost of replacement. मतलब ये तरीका ऐसा है कि आप खरीदिए, पहले साल क्लोजिंग स्टॉक रखिए, अगले साल तक आपका कंज्यूम हो रहा है, अगले साल उसको उठा के, अगले साल उसको उठा के आप सब्सिक्वेंटली, सब्सिक्वेंट ईयर में, सब्सिक्वेंट ईयर में जो परचेस है वो आप डेबिट कर दीजिए। इससे क्या होगा कि आपके पास में हमेशा क्लोजिंग स्टॉक भी है, हमेशा परचेस डेबिट भी हो रहा है, दोनों चीज़ें हो रही है। बेसिकली शॉर्टकट मार रहे हैं, इनको हिसाब किताब नहीं रखना, इनको हिसाब किताब ज़्यादा रखने की आदत नहीं है। पहले साल के परचेस को क्लोजिंग स्टॉक रख दिया, क्लोजिंग स्टॉक है, अगले साल के परचेस से डेबिट लगाते रहो। मतलब आपके पास क्लोजिंग स्टॉक भी दिख रहा है और अगले साल से क्लोजिंग स्टॉक भी दिख रहा है, परचेस। मैं इसको लॉजिकल नहीं मान रहा, बहुत ही वाहियात मेथड है, लेकिन ऐसा भी है, एक साल के पहले साल के स्टॉक, इसको क्लोजिंग स्टॉक मान लो, सब्सिक्वेंट परचेस, सब्सिक्वेंट ईयर के जो परचेसेस है उसको आप डेबिट करते जाओ। अकाउंटिंग के अलग-अलग मेथड है। Consumption method is the best, consumption method सबसे अच्छी है, मोस्ट सेटिस्फैक्ट्री। अब आप देखेंगे लूज टूल्स, अगर आप देखेंगे इसमें Audit के बारे में बात नहीं की, उसका ज्ञान बांट रहे हैं। लूज टूल्स क्या होते हैं, उसके फीचर्स क्या होते हैं, उसका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कैसे रखना, अकाउंटिंग की तीन मेथड होती है, कंजम्पशन मेथड बेस्ट है। कंजम्पशन मेथड बेस्ट है। Now next is investment in shares and debentures of subsidiary. Investment in shares and debentures of subsidiary. अब shares and debentures of subsidiary ये एसेट है, एग्जिस्टेंस एग्जिस्ट करते इसके लिए आप, अ, फिजिकल वेरिफिकेशन करिए, inspection. Shares debentures, shares debentures के सर्टिफिकेट्स होंगे, वो सर्टिफिकेट देखिए, अगर सर्टिफिकेट नजर आ रहे मतलब असली है, रियल है। अगर हमने इसको गिरवी रखा है बैंकर के पास में, अगर हम लोगों ने इसको गिरवी रखा है बैंकर के पास में, बैंकर के पास में हम लोगों ने गिरवी रखा है, तो फिर गिरवी रखा है अगर हम लोगों ने, तो हम लोगों ने हम तो हम लोगों ने उनसे कंफर्मेशन लेटर लेना चाहिए। बैंक लिख कर भेजेगा, हाँ इन्होंने लोन लिया था और बदले में उन्होंने ये सिक्योरिटी दी है, ये सर्टिफिकेट्स डिबेंचर्स हमारे पास है, ठीक है। कंप्लीटनेस शेड्यूल बनाइए, पूरा शेड्यूल कितने इन्वेस्टमेंट है उसका लिस्ट होना चाहिए, जनरल लेजर में कितना दिख रहा है वो रिकनसाइल करिए, दोनों मैच होने चाहिए। जितने इन्वेस्टमेंट्स हमने किए हैं उसकी लिस्ट और जनरल लेजर ये दोनों मैच होने चाहिए, रिकनसाइल करिए, मैच क्यों नहीं हो रहा है, अगर कुछ डिफरेंस है तो। वैल्यू कैसे करेंगे, it should be valued at cost. Investments को हमेशा पहले बुक तो कॉस्ट भी करते, it should be valued at cost. हाँ, अगर ये सब्सिडरी बहुत लॉस में है, दिक्कत में है, प्रॉब्लम्स में है, ऐसा लगता है कि हमको पैसे हम वसूल नहीं कर पाएँगे, तो प्रोविजन बनाना पड़ेगा। प्रोविजन हम लोगों को बनाना पड़ेगा, प्रोविजन हमको बनाना पड़ेगा। अगर सब्सिडरी लॉसेस में है, सब्सिडरी लॉसेस में होंगी तो शेयर्स के वैल्यू कम होंगे, प्रोविजन बनाना पड़ेगा। शेयर्स को जनरली अगर प्राइवेट प्राइवेट कंपनीज वगैरह है तो नेट एसेट्स के हिसाब से वैल्यू निकालते हैं, लॉसेस होंगे तो उनके नेट एसेट्स कम होंगे, प्रोविजन बनाना पड़ेगा। लॉस बहुत ज़्यादा हो गए, डिबेंचर के पैसे नहीं मिलेंगे तो उसके लिए भी प्रोविजन बनाना पड़ेगा। राइट्स एंड ऑब्लिगेशन, सर्टिफिकेट्स पे हमारा नाम है, उतना काफ़ी है। सेपरेटली बताना पड़ता है। अगर आपने पैसा लगाया shares and debentures of subsidiary में तो उसको अलग से शेड्यूल थ्री में उसको अलग से बताना पड़ता है। इन्वेस्टमेंट्स में भी अलग से बताना पड़ेगा कि कितने इन्वेस्टमेंट्स आपके सब्सिडरीज में थे और शेयर्स में थे कि डिबेंचर्स में थे। ये और खास है। एनालिटिकल प्रोसीजर्स बताइए ट्रेड रिसीवेबल्स में, एनालिटिकल प्रोसीजर्स ट्रेड रिसीवेबल में, ऐसे फाइव ट्वेंटी में तो हमने पढ़ा हुआ है, उसका डेफिनेशन भी हमने पढ़ा हुआ है एनालिटिकल प्रोसीजर्स का। इसमें जो खास बात है वो मैं बता रहा हूँ, बहुत सारे अलग-अलग एनालिसिस मैं आपको याद दिला दूँ कि मैं आपको याद दिला दूँ एनालिटिकल प्रोसीजर्स होते क्या है। एनालिटिकल प्रोसीजर्स में हम लोग किसी फाइनेंशियल डेटा को, फाइनेंशियल डेटा को कंपेयर करते हैं, कंपेयर करते हैं और डिफरेंस जो आता है उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं, बहुत सिंपल टर्म्स में, ठीक है। पिछले साल से कंपेयर करो तो उसको ट्रेंड एनालिसिस बोलते हैं। ओपनिंग बजट से पिछले साल, फिर उसके बाद ओपनिंग बजट से करो तो उसको कंपैरेटिव एनालिसिस बोलते हैं।
अगर खुद के हमने इस, हमारे हिसाब से क्या होना चाहिए था वो हमने प्रेडिक्ट किया और उसको कंपेयर करते उसको प्रेडिक्टिव एनालिसिस बोलते हैं। फिर दूसरे लोगों से करते उसको इंटरफर्म एनालिसिस बोलते हैं। तो ट्रेंड एनालिसिस होता है, trend analysis, comparative analysis, predictive analysis, interfirm analysis. यहाँ पे तीन analysis, trend analysis, trend analysis की बात की है आपके ट्रेड रिसीवेबल्स को लेकर। ट्रेंड एनालिसिस, पिछले ट्रेंड एनालिसिस में पास्ट ईयर्स, इस साल के डेटास को पिछले कुछ दो तीन सालों के डेटा से कंपेयर करिए, देखिए बैलेंसेस नज़दीक दिख रहा है, नज़दीक दिख रहा है तो हमारे मन में विश्वास पैदा होता है, सब सही लग रहा है। वो एक एनालिटिकल प्रोसीजर्स है। एजिंग, पिछले साल, पिछले साल से फिर कंपेयर करिए एजिंग शेड्यूल, पिछले साल कितने एजिंग आपको पता है, तीस दिन से कम कितने ऐसे डेटाज है जहां पे जो एकदम फ्रेश है, तीस दिन से कम समय हुआ है, outstanding for less than thirty days, फिर outstanding more than thirty to ninety days, ninety to one eighty, one eighty के ऊपर। पिछले साल से कंपेयर करिए, पिछले साल भी एजिंग ऐसी दिख रही थी ना, पिछले साल, पिछले साल की एजिंग भी ऐसी दिख रही थी ना, पिछले साल भी थर्टी डेज से कम ऐसी थे ना, नाइन्टी डेज में इतनी थे ना, उससे कंपेयर करिए। देखिए अगर चीज़ें बराबर है इस साल की, पिछले साल के बैलेंसेस मैच हो रहे हैं, पिछले साल की एजिंग जैसे वैसे दिख रहा है, बैड डेट का परसेंटेज देखिए इस बार कितना परसेंटेज है, टोटल डेटर्स का कितना परसेंटेज बैड डेट हुआ है, पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, पिछले साल कितना था, मैच हो रहा है क्या? इससे हमको बहुत कुछ समझने को, सीखने को मिलेगा कि चीज़ें बराबर लग रही है, कुछ अनयूजुअल कोई गड़बड़ तो नहीं है। बैलेंसेस का मैच करना, एजिंग एनालिसिस का मैच करना, परसेंटेज ऑफ बैड डेट का, कंपैरेटिव, बजटेड, बजटेड जो हमारे डेटर्स है, करंट ईयर के डेटर्स को बजटेड, साल की शुरुआत में बजट बना था कि चीजें कैसी रहेगी उसका बजट था, तो आप बजटेड डेटा से मैच करिए, बजटेड डेटा से मैच करिए कि चीजें बराबर है कि नहीं। कंपैरेटिव एनालिसिस।
कंपैरेटिव एनालिसिस। फिर डेटर टर्नओवर रेशियो, देखिए अगर पिछले साल के सेल्स लगभग उतने ही है, क्रेडिट पॉलिसीज वैसी, क्रेडिट पॉलिसीज वैसी है तो डायरेक्ट बैलेंसेस कंपेयर होते हैं। लेकिन अगर, अ, सेल्स का लेवल अगर बदल गया है, सेल्स का लेवल बदल गया है तो फिर आपको debtor turnover ratio, debtor turnover ratio, debtor turnover ratio रहता है भाई, डेटर टर्नओवर रेशियो कंपेयर करिए। बजटेड डेटर टर्नओवर रेशियो इतना था, अब कितना चल रहा है। देखिए जैसे close relationship between credit sales and debtors, जैसे जैसे क्रेडिट सेल्स बढ़ते डेटर्स बढ़ते, दैट्स कॉमन सेंस। तो इन दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप है, debtors, debtor turnover ratio, turnover divide by average debtors, वो देखिए वो बराबर सेम मैच हो रहा है ना। पिछले सालों से बैलेंसेस कंपेयर करना एक पॉइंट, पिछले सालों से एजिंग शेड्यूल, पिछले सालों से बैड डेट्स का percentage, opening balances, budgeted balances देखो, डेटर टर्नओवर रेशियो देखो, interfirm, interfirm significant ratios compare करो, इंपॉर्टेंट रेशियोज, डेटर टर्नओवर रेशियो ये सबसे इंपॉर्टेंट, बैड डेट का रेशियो है अदर फर्म्स के साथ। इंडस्ट्री के नॉर्म्स होंगे, कोई इंडस्ट्री की अथॉरिटी है, रेगुलेटरी बॉडी है, उसने अगर कुछ इशू किया है कि इतने, इतने ये रेशियो जनरली इंडस्ट्री में चलता है या चलना चाहिए, उससे कंपेयर करो। दूसरे फर्म से कंपेयर कर सकते हैं, इंडस्ट्री का कोई डेटा है पूरे ओवरऑल इंडस्ट्री का, उससे कंपेयर कर सकते हैं। कोई चेंज ऑफ क्रेडिट पॉलिसी है क्या, चेंज ऑफ क्रेडिट पॉलिसी है क्या, ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि अगर चेंज ऑफ क्रेडिट पॉलिसी है तो इस साल की चीजें पिछले सालों से इतनी कंपेरेबल नहीं होगी, ध्यान देना पड़ेगा। हाँ, एनालिटिकल प्रोसीजर हर जगह काम है जरूरी नहीं है। अगर पिछले साल की चीजें एकदम अलग है, इस साल की अलग है, तो आप पिछले साल से कंपेयर नहीं कर पाओगे। पिछले साल आप कुछ और बिजनेस करते, इस साल कोई और बिजनेस करें, आप कंपेयर नहीं कर पाओगे। रीजंस फॉर वेरिएशन, अगर कोई बहुत बड़ा डिफरेंस है तो इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है डिफरेंस क्यों है। हो सकता है इट्स अ मिस, मिसस्टेटमेंट हो, फ्रॉड हो या एरर मिल सकता है। कंपैरिजन से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। डेटर्स कंपेयर कर रहे थे, मैच नहीं हुए, 80 लाख थे पिछले साल, इस साल 30 ही लाख है, 50 लाख का फर्क है। हमने पूछा क्यों फर्क है, बता नहीं पा रहे, और तहकीकात की तो गलती मिली।
Advance from, advance from customer is a credit balance, liability दिखती है, वो दिख नहीं रही थी। मतलब इन्होंने क्या किया, debtors having debit balance, debtors having credit balance, advance को नेट ऑफ मार दिया, इसलिए इस साल इतना 30 लाख पे आ गया है। गलती मिली, कंपैरिजन किया तो उससे पता चला इन्होंने नेट करके दिखाया, इस साल अलग-अलग करना पड़ेगा। Advance from, advance from debtor को अलग बताना पड़ेगा, एडवांस फ्रॉम डेटर को अलग बताना पड़ेगा और, अ, आपके डेटर बैलेंस को अलग बताना पड़ेगा। नाउ इंटेंजिबल एसेट्स को कैसे वेरीफाई करोगे? एग्जिस्टेंस में कोई खास बात इन्होंने दी नहीं है यहाँ पे, वैल्यू कंप्लीटनेस में कोई खास बात नहीं है। वैल्यूएशन केयरफुली देखना चाहिए कि कॉस्ट कितनी है, केयरफुली देखना चाहिए कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ अक्वायरिंग, खरीदने, अगर आपने खरीदा है, अगर आपने खरीदा है तो उसका कॉस्ट कितना है, अगर आपने बनाया तो उसका कॉस्ट कितना है, लीगल एक्सपेंसेस कितने हैं, वो कॉस्ट देखिए और उसको अमोर्टाइज करना चाहिए। अगर कभी-कभी इंटेंजिबल एसेट जैसे सॉफ्टवेयर होता है, ये सॉफ्टवेयर होता है, तो ये जो सॉफ्टवेयर होता है इसको हम लोग डिस्क के ऊपर, इसको हम लोग डिस्क, डिस्क के ऊपर, डिस्क के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर रखते हैं, स्टोरेज डिवाइस कुछ होता होता है, होता है उसके ऊपर रखते हैं। Physical substance such as compact disc, documents, ये जो कॉस्ट ऑफ फिजिकल सब्सटेंस होता है इसको भी इंटेंजिबल में उसका कोई इतना महत्व नहीं है, उसको अलग से क्या बुक करोगे, उसको भी उसमें डाल दीजिए। माइनस अमोर्टाइजेशन माइनस इंपेयरमेंट भी है। प्रेजेंटेशन एंड डिस्क्लोजर अलग से इंटेंजिबल एसेट, उसका नाम, उसकी डिटेल्स ब्रेकअप देना पड़ेगा। फिर कुछ अदर्स है जो इंटेंजिबल एसेट की डेफिनेशन मीट नहीं करते। इंटेंजिबल एसेट की डेफिनेशन होती है asset without any physical substance, physical substance नहीं होना चाहिए। नॉन मॉनेटरी, आपके डेटर्स नॉन, नॉन मॉनेटरी मतलब मॉनेटरी आइटम्स मतलब ऐसे रिसीवेबल और पेएबल जिसमें फिक्स्ड यूनिट ऑफ करेंसी होता है, मतलब डेटर में फिक्स्ड रुपए लेने हैं, लोन में फिक्स्ड रुपए लेने हैं, क्रे-, वो मॉनेटरी आइटम्स होते हैं। क्रेडिटर में फिक्स देने मॉनेटरी आइटम्स। एक तो ये एसेट होना चाहिए, उसमें भी मॉनेटरी नहीं होना चाहिए सर, लेकिन वो आया क्यों? देखो डेटर भी एक राइट है, डेटर मतलब राइट टू रिकवर एक राइट है, ठीक है। उसका फिजिकल कोई डेटर नाम का आदमी नहीं होता, मतलब debtor right to recover from the person है, करेक्ट।
फिजिकली कंपनी के पास कोई डेटर दिखता नहीं है ऐसा, it's right to recover. Intangible asset के अंदर ऐसे एसेट आते हैं जिनका कोई फिज-, जो फिजिकल सब्सटेंस नहीं है, फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते, मॉनेटरी आइटम्स नहीं आने चाहिए, मतलब फिक्स्ड रिकवरेबल होते हैं वो सब नहीं आते, और जो कि या तो प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के लिए यूज हो रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस के लिए, रेंटल के लिए यूज हो रहा है, डेफिनेशन मीट करनी चाहिए। Internally generated goodwill A S 26 के हिसाब से, ए एस 26 के हिसाब से इंटरनली जनरेटेड गुडविल जो होता है, ठीक है, उसको आप बुक नहीं कर सकते, उसको बुक नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर आपने खरीदा है बिजनेस के साथ गुडविल को तो उसको आप बुक करके बता सकते हैं। अगर टेंजिबल इंटेंजिबल दोनों एलिमेंट्स है, अगर टेंजिबल इंटेंजिबल दोनों एलिमेंट्स है तो उसको हम लोगों को इन एसेट में इनको बोथ टेंजिबल इंटेंजिबल जजमेंट लगाकर, अगर दोनों भी है, अगर अलग होते तो अलग कर दो, अगर अलग नहीं हो रहे तो हमको देखना पड़ेगा कि टेंजिबल एलिमेंट ज़्यादा है कि इंटेंजिबल, फिर उसके हिसाब से उसको ट्रीट करना पड़ेगा। मतलब सर्वर है, सर्वर के साथ एक सॉफ्टवेयर भी आया है, अब अगर दोनों को सेपरेट कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर इतने का ये इतने का ठीक है, सेपरेट नहीं कर सकते, फिर देखो ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, सर्वर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिजिकली, उसको भी फिजिकल में कर दो, पता चला सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो फिर उसको पूरा इंटेंजिबल कर दो। तो एग्जिस्टेंस में कोई खास बात नहीं है, कंप्लीटनेस में वैल्यूएशन में बात कर रहे हैं वो लोग और कुछ अदर पॉइंट्स में बात कर रहे हैं। A S 29 content liability, it was the last thing. देखो बच्चों, हम लोगों ने जितनी चीज़ें थी जो हम ऐसे तो हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके, ऐसे हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं, इसलिए हम लोगों ने ऐसे की वाली चीज़ें कवर नहीं की, ए एस अकाउंट्स वाली बाकी कवर किए। मैं इसका ऑडियो भी आप लोगों को दूंगा, मैं इसका ऑडियो भी आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा और वो ऑडियो आपको बहुत मदद करेगा चीज़ों को रिवाइज करने की, मैं वो प्रोवाइड करूंगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए, इसके लिए इतना काफ़ी है, इसमें हमारा वाउचिंग वेरिफिकेशन खत्म होता है। आज का सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं।